सब्सक्राइब करेंगे इस वीडियो को आप अंतक देखिए इस पीपीटी का पीडिएफ आपको आपको बताना है यह कौन सी स्टेट में लोकेड़ है बिहार, आसाम, हिमाचल प्रदेश, या फिर वेस्ट बंगौल इसका सभी आंसर है बिहार, अब हाली में इसको रामसर साइट की रिकॉपनेशन मिली थी, इसलिए ये निव्ज में बना हुआ है, और ये बिहार का फर्स्ट वेटलेंड है हमारा कबरताल, इसलिए आपको ध्यान रखना है कि यह कबरताल दो वेटलेंड है, हमारा बिहार का इसलिए काफी इंपोर्टन है एक्जाम के लिए, आप ये मैप में देख सकते हैं, ये रहा कबरताल विहार के अंदर हमारा है, अब वेटलेंड में ही हमारा जो रामसर कन्वेंशन है, इसको इंक्लूड किया गया है, अब रामसर कन्वेंशन होता क्या है, ये एक्शलिए कर सा नंटेन वा था 1971 भिर एक हिरान में स्पेंड प्लेंस है यहां पर साइन हो साइन गया अगरा बाद्री और च भ गया वगया Oo तो इनके अंतर का इंडिया को भी है अपना काम करना पड़ेगा इनको गंजर्व करने के लिए उसके लिए इसके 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 इंपॉर्टन के भी जुरुत पड़ती है तो इसलिए इसके ताहत हमारा अब होता है जो वह ब होता है जो वह हुता है जिनके अंदर जो रहे हैं या फिर हो चुके हैं उसको इसके अंदर रखा जाता है इस रामसार कंवेंशन पी हमने और एक और कोशन फ्रेम किया है जो अभी आप आगे देखेंगे हमारे नेक्स कोशन लेटेटर के वी कामत कमिट्टी से रिलेटर है जो कि हाली में आजबे के दौरा बनाएगे थी इसका सही आंसर आपको बताना है फर्स्ट ऑप्शन है पारेमेटर्स फॉर रिस्ट्रक्शिरिंग ऑफ लों इंपार बाइदी कोविड-19 प्लासिविकेशन ऑफ बैंक्स बाइसाइज ऑफ फॉर प्रेंशल मर्जर ऑप्शन सी रिविजन ऑफ मोनेटरी पॉलिसी फ्रेमवर्क उप इंडिया अप्शन है इसलिए जो है उसी कारण अगे बना बाऊलिए div कामथ बना तक होगा ऐसलिए काफ़ी में आपको बतानां किस से घ्रियूर बेटर है फ़स्टेट्र कीसल अटर्स्टाइं कॉप्शन विजाबन तंडियलो से सुन तके पीस एग्रीमेंट फॉर नॉर्डन आयलेंड प्रेज़ को बना हुआ थो क्योंकि अब है यूएसे के जो अभी प्रेज़ेंट बनने वाले हैं उनको इन्वाइट किया गया था ब्रेक्जीट और गूरूड फायड़े Agreglement हमारा है क्या तो गूड-फ्राइड एक्शली हुआ इसका दूसरा नाम है बेलफरस ऐग्रिमेंट की इसके अंतर गया तो जो हमारे आईरिस में मतलब कि हमारे यहां पे जैसा कि आप में देख सकता है आयलेंड हो गया नर्दन आयलेंड हो गया यहां पे काफी इसलिए इसका नाम पढ़ा गुड़ फ्राइड इस यह भी हमारे इंप्रॉटन के लिए आगे बढ़ते हुए हमारे नेक्स पॉस्ट लेटेट है साइटोकाइन स्ट्रॉब से लिटेट है आपको बताने यह किसी से रिलेटर है क्या एक एस्ट्रॉड है या फिर एक हो था न्यूज में हुआ गया कि हमारे कोवीड कोरोना वार्यस में होता गया में रिस्प्रेटरी फेलियर होती लंग्स में यह इंफेक्शन होता है तो कई सारे रिसर्चर्च और डॉक्टर्स बोल रहे थे कि साइटोकें स्ट्रॉम इसके लिए जिम्हदार है हमारे इसके रिस्प्रेटरी सिस्टम के फेलियर का लेकिन अभी हाली में एक रिसर्च पब्लिस हुई है उसके मुताबिक यह हमारा साइटोकें स्ट्रॉम कोई इससे रिलेटर नहीं है हमारे रिस्प्रेटरी सिस्टम के फेलियर से इसलिए हमारे नियूज में अभी बना हुआ है तो अगर कोई भी चीज शरीर में ज़्यादा रली जो होती है तो उसका impact पड़ता है शरीर पे तो इसलिए इसका study किया गया था आगे बढ़ते हैं हमारा next social leader food coalition नाम से भी कुछ चालू किया गया है आपको बताना है यह कौन सी इसका चालू किया गया है नीति आयक दोरा food and agriculture और वर्ल्ड फूट प्रोग्राम दोरा याव मुनिश्टी अफ अग्रिकल्चर के दोरा food coalition से आंसर है यह हमारा चालू किया गया है food and agriculture organization दोरा चालू किया गया है थोड़ा देखते हैं इसके बारे में यह important हमारे इटली में इसके headquarter है और इसका इंडिया का मेंबर है तो हाँ इंडिया इसको बिल्कुल मेंबर है आपको इस बात का ध्यार नगना है कि इसके कारण हमारे कई सारे कंटी में खाने पीनी के दिक्कत हो रही है तो उसको सही करने के लिए हमें फूड सही से mobilize करना है बाकी country उससे तो वह mobilize करने के लिए यह हमारे food coalition अभी चालू किया गया है एफ ए ओ द्वारा इसलिए आपको ध्यान लखना है food coalition हमारा किसको द्वार चालू क्या जया है एफ ए ओ द्वारा एफ और तो food and agriculture organization के द्वारा इसका headquarter का है तो headquarter है हमारा Rome Italy में headquarter है आगे बढ़ते हैं यह हमने इसको याद रखना है क्योंकि यह पूछते रहते हैं हर एक एक्जाम में ठीक है जो आप देख सकते हैं रूम में हमारा जो है फूड और बाकी और यहां पर चार पांच और इसन है उनका भी headquarter है जनेवा में देख सकते हैं डालू है डालू है इंडन लेबर वासंटन में वर्ल्ड गुरूप का है तो इसलिए आपको यह ध्यान लखना है और याद करना है पैरिस में हमारा यूसको का है ठीक है इसको याद करना है एक्जाम के लिए काफी इंपॉर्टन है हमारा नेक्सकों लेटर है मुंडा रविलेस्टन रविलेंस रवेलेंस से लेटर है अब यह न्यूस में क्यों था तो वहारे प्रदान मंतरी जी ने बिर्शा मुंडा को जैन्ती पर ट्रिब्यूट प्रवाइड किया था इसलिए नियूस में बना हुआ है ठीक है इसका फ अर्हार देखते हैं कि घृ कि जो है हमारे मात्र हमारे ट्रैवल हैं की जो पोर्ट्रेट लगी हूए है हमारे पारलेमेंट के अंदर इसलिए इंप्रॉटन्ट है आपको ध्यान पूछते हैं यह पीसी पीसी सभी एक्जाम में इनकी जो रिबेलन थी यह हमारे बिटिसर्स और लेंडोर के खिलाफ थी और साथ ही इन्होंने क्या किया था टैक्स को पे करना बंद कर दिया था इंट्रेस्ट को पे करना बंद कर दिया और बिर्सा मुंडा के कारणी छोटा नाकूर में जो एक छोटा नाकूर टेनंसी आक्ट पास हुए थी 1908 में इनके रिवोल्ट की कारणी इनका बहुत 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 पूर्ण योगदान था बिर्सा मुंडा का इसलिए काफी इंपॉर्टेंट है मारे एक्जाम के लिए आगे बढ़ते हैं कि यह कुसुन है कि मिनिस्ट्री द्वर्ण सको इंप्लीमेंट किया जाता है मिनिस्टर पावर मिनिस्ट्री अफ्णी इनेवर अनश्मनीश्ट्री अफ्णी का प्रधान मंतरी किसान औरजा षुरक्षा एभं उत्थान अब महा भियान इसका इसका सही आंसर हो गएगा लिए एकागर प्रदा क्लिसमें अभी स्क्राइब ऑधाए कि फिन पा segunda हो दोशी जिन ःगाद कर सकते हैं और हमारे उस डॉट नहीं था इसके संथन कर вами को जो पानी के जो मोटर है वो इंस्टॉल करना है बीना बीजली के सोलर पावर का इस्तमाल करते हुए हमारे अग्रिकल्चर फिल्ड्स में इसलिए पीम कुसम का काम में वही है कर अब ही थोड़े दिन पेले आρसी इपी को साइण किया घया आपको बताना है कि कौन सी साथ सभंटस और और जूसे कँवी रिटा इसHelp आप जैसे कि मैप में देख सकते हैं अर्ट ऑसरीयम के बार में हमने कलीबात किया थे यह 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 10 एसेन गंटी है जो यहां पे है अभी जो इसको कौन को से क्राइब करीब थर्टी पर संट हो जाएगी और इसका पॉपलेसर भी करीब 30पर्संट हो जाएगा इसलिए काफी इंपोर्टेंट है हमारे एक्जाम के लिए और यह फॉर्स्ट एग्रिमेंट है जहां पे चाइना जापान और सौथ कोडिया एक साथ मौझूद है फ्रीटेड एग्रिमेंट इसलिए यह दियान रखना है आपको इस बात का लोनार लेक भी अभी न्यूज में है आपको बताने कों देश्ट में लोकेटेट मत्परदेश मनिपूर महराष्ट या फिर हिमाचल परदेश इसका गलत आंसर महाचल भी गलत आता सही आंसर इसका महराष्ट मैप में आप देख सकते हैं लोनार एक्टिली बना था एक 2000 साल पहले और यहां पे आपके लिए और इसमें यहां पे ड्राफ रिजर्फ के नदर आता है यहां से हम लोग ईस्तमाल करके अर्थ का पता करते हैं लोग करता थे उन इसको को आगे वड़ते हैं हमारा आज क्लास कुसटन है यह वागैं में अज आठारा तारीक और हम लोगा डिसकर्ण से इंप WR first फ्यूर्स के इस वीटियो को आं तक देखिए। और इस PPT का PDF आप हमारे टेलग्राम चैनल से भी नौर्ड कर सकते हैं अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो क्रिपा करके लाइक से रहे सब्सक्राइब करना ना बोले आपको नाम बदा नाएं उनका राबिड़ी रेनु देवी हमारी बिहार की फॉर्स्ट वॉमें डिप्टी सीम बन गहीं है इसलिए काफी important है हमारे exam के लिए इस बात का ध्यान रगना है और साथ ही हमने कल डिसकस किया था कि बबर्थाल वट्लेंड के बारे में जो कि बिहार का फॉर्स्ट रामसार साइट है ठीक है आपको इस दोनों बात को आपको धिमाग में रखना क्योंकि exam में कभी बूच सकते है है वह फ्रस्ट जो लेडीज है हमारी political field में उनके वारे में थोड़ा हम लोग अभी next ppt में देखते हैं है हमारी फॉर्स्ट वोमेंट फिनैंस मिलिस्टर है वह कौन है वो निर्मला सीता रहन है वह स्ट वोमन फूल टाम फिनैंस मिलिए जो कि इंडिया की फॉर्स्ट व 47 में 1st cabinet वे की मेंबर थी हमारी यो 1st वुमें पि-इम कौन थी इनको सब आपको इसके बार में पता ही होगा वह कौन थी इंद रागाण्धी थी और साथ प्रेज़ेंट कौन थी इंडिया नेसल कॉंगरस की को इनी बेसंड जिनको 19 17 में बनाया गया था और हमारे जो इंडिया की फर्स इंडेन बॉंड वूमंन प्रेज़ेंट कॉंठी कक्र medidas की वो थी वहारी सरोजिन नाइडू जिनको 1925 के सशन में प्रेज़ेंट बनाया था आगे बढ़ते हैं next question की तरह बढ़ते हैं स्वान जैनती fellowship scheme किसके दोरा प्रवाइड किया जाता है ministry of finance ISRO department of science and technology या फिर national council of applied economic research इसका सही answer है department of science and technology psychology अब हम लोग देखेंगे यह अखिर न्यूज में क्यों था तो न्यूज में इसलिए हैं क्योंकि अभी 21 scientist को यह fellowship provide किया गया अभी प्रवाइड कि किया जाता है तो यह प्रवाइड उन कि हमारी ministry of science and technology की एक department है आपको बढ़ते हैं नेक्स कुछन की तरफ कि national press day से रिलेटर है आपको बताना है कि किस दिन ऑपज़ॉर किया आता है 15 दौवंबर 16 दौवंबर 17 दौवंबर या फिर 18 दौवंबर उसका सभी आंसर है वह हमारी काम करना चालू करी थी 16 दौवंबर से अब दिमाग में सवाल आता है कि यह press council of India है क्या तो press council of India जो है हमारी एक watchdog है जो press में high standards को maintain करने के लिए काम करती है ठीक है इसलिए आपको ध्यान रखना है कि 16 दौवंबर को national press day celebrate किया आता है तो क्यों किया आता है इसी दिन हमारा press council of India काम करना चालू करी थी और यह जो हमारा press council of India है यह statutory body है मतलब कि यह backed by law है तो law कौन सा है press council act 1978 है इसी के साथ हम लोग और भी थोड़ा discuss कर लेते हैं जो हमने days अभी थोड़े दिन पहले discuss किये थे जैसे हमारा था 11 नौवंबर को था national education day था हमारा थर्टीन को था हमारा national ayurveda day था तो फॉर्टीन को क्या था हमारा हमारा चिल्लेंज दे था और साथ में हमारा diabetes भी था तो हमारा अब पढ़ा 16 नौवंबर को क्या पढ़ा है हमारा तो हमारा national press day है उसको आप ऐसे ध्यान भी रह सकते हैं कि चिल्लेंज को celebrate करने के लिए हमने प्रेश दे मनाया तो इसको आप ऐसे लिंग करके याद कर लिजेगा आगे बढ़ते हैं हमारा नेक्स को से लिटेट है विच मिनिस्ट्री डिपार्ट्मेंट और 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 रूपीस 100 क्रोर से नबहू इसमें कुस्चन में यह काना चाह रहा है कि कौन सी मिनिस्ट्री करना तो कौन सी वह किसकी जिम्यदारी है उसका सही आंसर आपको बताना है उसका सही आंसर है कि अी प्लिक एसेट मेनजमेंट और और वर्लड बैंक का एक अग्रिमेंट हुआ है इसके आंतरगरवर्ड बैंक जो है डीपैम को कौन कौन से में मुनिटाइज करना है तो अब दिमाग में यह सवाल आता है कि कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आता है तो नाम देखके आपको सबज में आता होगा यह जो है हमारा मिनिस्ट्री फिनेंस के अंदर है ठीक है बढ़ते हैं आगे नेक्स सोचिंग दिरफ कि kind सब्लइब आथ यह का मगश्च में बैट जो सकते हैं इस अर फ्रीकन लियम के लिए काम करती है ठीक है इफिकें के लिए के लिए काम करती है इसलिए अभी न्यूज में क्यों था तो न्यूज में क्यों था वह हम लोग नेक्स स्लैड में डिसकॉस करेंगे और साथ मी इसकी जो है न्यूज में इसलिए था क्योंकि अभी मिनिस्ट्री आफ सीविल अभी एक इसको चालू करने दिया है ताकि वह ड्रोन का इस्तमाल कर सके अग्रिकल्टिर रिसेर्च एक्टिविटीज के लिए जैसा कि आपको पता होगा कि द्रोन का इस्तमाल हम सैंक्शन के द्वारा उसका आपको चाहिए इसली साइन्वें सेको इकरी सेट को मिला है अभी मिनिस्ट्रषण के द्वारा इसका फिर इसका हेड्कौर्टर कहां पड़ा इसका है है ध्राबाद है क्याँ हमारा नेकस्ट केसम यह हमारे प्राइम зов Brit हाली में स्टाच्यő आफ पीस को उनुवील किया था 155 बर्थ अनुविर्सवर्सवररी ऑफ क melting के पर्सेलिटी के बर्थ अनुविल किया गया तो स्थल बाहु बदबाहु सुधरम स्वामी या जैनाचार सी विजय वलनाब सुरीष्वर जी महाराथ इसका सचा अन्सर है सप्रेखते हैं इसका सबसुन हंतु долго देखते हैं इसके बादे ये यह जो हमारी छी एकष्येन सथीकिन किसा है हमारे स्जाउब करने के लिए यहल्प किया है उसके लावा इन्होंने सोषर में हाम किया है और और इसलिए काफी इंपॉर्टेंट नाम से इंटरेट सर्विस पर प्रवाइड करने के लिए चालूक किया है तो आपको बताना है कि उसका सही आंसर कौन सा है Google, Facebook, SpaceX या जीओ तो उसका सही आंसर है SpaceX SpaceX ने अभी इंडियन गवर्मेंट से हाली में इंडियन गवर्मेंट को अर्ज किया है कि हमी satellite technology का यूज करते हैं इंडियन प्रवाइड करने के लिए इसलिए न्यूज में बना हुआ है तो अब हो क्या रहा है कि जैसे की Google होगी, Facebook होगी या SpaceX होगी यह बड़ी-बड़ी कंपनी जो है इंडियन प्रवाइड करने के लिए आगे बढ़के आ रही है पर देखते इसके बार में स्टार लिंग जो है यह एक सैटलाइड इंटरेट प्रवाइड करने के इस तीम है उसके तब क्या हुआ है हम लोवर अर्थ और्विट में सैटलाइड लॉंज करेंगे और करीब करीब 12000 सैटलाइड लॉंज करेंगी जो स्पेसेक से 12000 सैटलाइड लॉंज करके इंटरेट प्रवाइड करेंगी पूरे वर्ल्ड में यह इसका प्रजेक्ट है तो लोवर अर्थ और्विट ही क्यों लोवर अर्थ और्विट इसलिए क्योंकि यहां से टाइम लाइक कम होता है जबकि हमारे अगर जियो स्टेशनरी हमारी जो और्विट होती उसमें टाइम लाइक ज्यादा आता है तो लेकिन फिर लोवर अर्थ और्विट में दिक्कत क्या होती है कि जाला सेटलाइट लॉंज करने पड़ेंगे एस कंपेट टू हाईयर अर् पाले भी डिसकस कर चुके हैं लेकिन जो इसका प्रिजक्ट था गूगल का तो यह उसका नाम था प्रिजक्ट लून था जिसमें क्या है कि एक अलग अलग लग लोग अर्थ और्विट में ही हम लोग बैलून को ऊपर छोड़ा जाएगा ताकि हम लोग इंटरनेट जोरम या फिर लक्षदीप उसका सही आंसर है अड़नाचल परदेश अब यह दिमाग में यह बात आती है कि भाई यह सीविल रिपोर्ट है क्या तो यह रिपोर्ट है हमारी जो पब्लिस करता है इसको कौन से और में से पब्लिस करती है इसके तायत जो हमारे अड़नाचल में बनाया गया था और यह हमारे ministry of home affairs के अंदर अंदर आती है इस बात को बिलकुल ध्यान रखना है यह बहुत ही important organization है क्योंकि यहीं हमारी जो census हो गई हम लोग हट 10 साल पर करते हैं linguistic survey हो गया यह दोनों यहीं करती है इस बात को ध्यान रखना है और हम लोग अब देखते ह सिस्टम होता क्या है सिविल रेस्टेशन सिस्टम के तहद हमने continuous एक रखा यह प्रोसेस है इसमें कि हम लोग जो बर्थ और और स्ट्रीवर्थ को कौंट करते हैं ताकि हमने हमें जो करेंट प्रोसेस हमारा सोच्व नाम पैलिंग को हम लोग उससे आप से according इसको कर सके आग लीग भर डमोक्राषी आरकान नाशनल पौ्टी याविद सान नीचलिस लीग फौर डमोक्राषी कि उसका शही आंसर है नेचली वह जुक्राइब की एलेक्शन हुआ इनको काफी बहमोत मिला है काफी आज मिला है इसलए हो इसलिंवे में इसमार्फ में देखते हैं मैं मे आप में दिख सकते हैं यहाँ फो सकते हैं आप इंडिया की नेवरिंग कंट्री यह फिल्कुल धियान रखना है encard कि समग्याव दिनानेते घ्राइब स्टरीश इलांहें क्राइं कि दुद्द मीजुद जो आप मैप में जूम करके आप इसको एक बार थोड़ा सा अच्छे से देख लिजेगा यह काफी इंपॉर्टेंट है हमारे एक्जाम के लिए और हमारे जो इंडो मेंबर बॉर्डर है उसको कौन सी औरनेशन गार्ड करती है उसका अंसर है असम राइफल असम राइफल हमा अभी पब्लिस हुई है इसका आपको ऑथर बदाना है बैरक अबामा नेंसल मंडेला चार्ज डार्विन या रामचंद गुवा इसका सही आंसर है बैरक अब्लिस किया गया यह खाफी नीज में बना हुआ है क्योंकि इन्होंने कुछ राहुल गांदी के बारे में इसमें बना हुआ है कि इसे कहुक्त होता है आपको हम्रेवीडियो पशन्द आया होगा अगर आपको हम्रेवीडियो पसंद आये तो क्रीप्र करके लाइक सेर्व और ना भूलें और इस टीपीटी का पीडिया आप हमेरे टेलीग्राम चैलेंज से भी डॉनलोड कर सकते हैं धन्य इसलिए इस वीडियो को अंग तक देखिए अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो क्रिपा करके लाइक से रहे सब्सक्राइब करना ना बूलिए तो चलिए शुरू करते हैं हमारा फर्स्ट कोशन लिटेड है क्रूर ड्राइगन स्पेस्ट्राफ से लिटेड है यह आजकल काफी नियुज में ऐसे भी बना हो रहता है तो यह इसका सहियास इंसर स्पेसेक्स है एलाउन मस्क की जो स्पेसक कंपणी है यह हमारी क्रू को लेZYाने के लिए और की लिए इस्ते लीए क्रूं क्रू को लेकर जाते हैं और हमारे क्संदे को इंट्रेट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् कौन सा है तो वह है महारास्ट आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स कोशन लिटेट है स्ट्रक्षम प्रजेक्ट से लिटेट है आपको बताने कौन सी फिल्ट से रिलेटेट है option A है free education to secondary students option B यह क्या एक scholarship scheme है Department of Science and Technology रहा option C है यह क्या एक rehabilitation schemes है women's के लिए या फिर यह प्रजेक्ट related to psychosocial counseling है यह है उसका सही answer है यह अभी हाली में चालू किया गया है इसलिए यह न्यूज में है यह हमारा चालू किया गया है Tata Institute of Social Science के दौरा चालू किया गया है और यह हमारे प्रजेक्ट सक्षम रेटेड है psychosocial counseling to TB patients के लिए इस्तिमाल किया जाता है थोड़ देखते हैं इस प्रजेक्ट के बारे में कि यह हमारा TB होता है TB हमारा होता किस से है तो वह बैक्टीरिया सो होता है माइको बैक्टेरियम टूबर कलॉसिस के द्वारा हमारा TB होता है और इसमें होता क्या है यह हमारे लंक्स को इंफेक्ट करता जैसा कि आप लोग हमारे फिगर में देख सकते हैं यह हमारा जो है में इसको टीवी को 2025 तक इल्मिनेट करने का टार्गेट बनाया है जो की वाल्ट हैछ और यापको ज्यादा पहले टार्गेट इन्होंने अचीव इको सिस्टम इसमें क्या होता है यह हमने एक information system बनाया है जिसमें हम लोग TV patients को monitor कर सके उनकी health और उनके तो भी parameters को हम लोग एक जगा information को एकटा करके monitor करने के निक्ष्च एको सिस्टम बनाया है यह भी आपको पता होना थी कि किस field से लिटेट है यह हमारे TV से लिटेट है और हमारा इसी के अंदर एक और है TV से लिटेट है निक्ष्च पोसन अबियान इसमें हम लोग financial support provide करते हैं government provide करती है किसे provide करती है तो फिर यह TV इसलिए आपको confused नहीं होना है तो हमारा एक और प्रजेक्स चल रहा है प्रोजक्ष्छम दार्शेन पर एक रीवेंस के दवारा और रेलेज के द्वारा चालू किया गया था प्रिट्रोलियम कंजर्वेशन रिशर्ज एसोशेशन के द्वारा इसमें हमारा क्या काम करना था इसमें आपको नाम देखके लग रहा होगा पेट्रोलियम कंजर्वेशन से है तो यह आविसली कंजर्वेशन को हमाई एवेरनेस फिलाने के लिए इस्तिमाल किया गया था आगे बढ़ते हैं हमारा नेक्स्ट को सब्सक्राइब कोन से स्टेट में लोकेटिट है तमिलनाडू केरला करनाटका या फिर आंधपरदेश इसका सही आंसर है केरला अब यह न्यूज में क्यों था न्यूज में अभी हुआ क्या है यह हमारा एक अन्ना कयम स्मॉल हैड्र और प्रजेक्ट है यह हमारा इसी टाइगर रिजर्व के बफर जोन में इस्टाइबलिस होने वाला है इसलिए यह न्यूज में है और वहां के ट्राइबल जो ह है केरला के अंदर यहां पर आप जैसे मैप में देखिए यह हमारा जो को सा डिस्टिक गवा पलक कर डिस्टिक के अंदर हुआ और इसको रिकर्गरीशन कम मिली थी दो जार आठ नौ में इसको रिकर्गरीशन मिली थी और यह टाइकरीजर फेमस किसलिए है यह हमें actually क्या है कि यहां पे first scientifically managed teak plantation हमारा world में चालू किया गा था, इसलिए आपको हमारे exam के लिए काफी important है, आपको ध्यान में रखना है कि हमारा first scientifically managed teak plantation कहाँ चालू किया गा था, तो परambiculum tigerizer में चालू किया गा था, और यह हमारा एक और चीजी तो कि एहां पर इंप्पॉर्टंट है यहां कि वो रड़्ट लाजेस्ट और स्टीब है खरडी बिए कि तीख ट्री भी है इसका नाम है कं़ी मारा तो क्या नाम है मारा कं़ाम्निमार्ण नाम समाँ यह लिफिद हैं वह मिलते हैं देरे अभी हाली में किसी कंट्री ने 10-year golden card वीजा चालू किया है इसका तो सही आंसर आपको बताना है तो UAE इंडिया औस्ट्रेलिया यह USA इसका सही आंसर है UAE अभी UAE ने हाली में यह 10-year golden card वीजा प्रडम चालू किया गया है इसको नाम देख के लग रहा हुआ आपको यह golden visa मतलब की क्या हूआ कि हमारे जो 10 साल के लिए UAE ने residency प्रवाइड करते है हमारे किसको प्रवाइड करते हैं तो professionals को प्रवाइड करते हैं regarding PhD हो गया फिजीसियन्स हो गया इंजिनिर्स हो गया फिर के निउज में हैं हमारा नेक्स कुर्शन लिलावती अवार्ड से हैं आपको बताना है यह कौन सी इंस्टियूशन दौरा चालू किया गया है नीतिया योग मिनिस्ट्री आफ वुमेंड चालू किया था अभी लॉंज किया था तो यह हमारा जो है एएसीटी ७ॉक्ष्ण को बता है हमारा यह फिर्टरी चालू किया गया है था देखतें इसके बार में इसके बारे में और यह होता क्या है चालू किया गया तो एएसी जो है हमारे कई सारे जो प्रोफेस्टियूशन से उसको करांब को सा Kellum एक आवर्ड चालू किया गया है इसके तहथ हमारे कई सारे जो पैरेमेटरस हैं जिस पर उनको एंपाउर करना है वह उस मुंद में से कुछ है Sanitation, Hygiene, Health, Nutrition, Literacy, ETC, ETC पर उनको Empower करना है और उसी के basis पर उनको Award दिया जाएगा इसलिए आपको ध्यान अकना है कि AICTE द्वारा ही लीलावती Award को चालू किया गया है आगे बढ़ते हैं हमारा next question related है अभी हाली में Indian Government ने एक MOU Sign किया है जिसता नाम है MOU Sign किया है Grant Assistance for Implementation of High Impact Community Development Projects किसके साथ Sign किया है स्री लंका, वेतनाम, कजाकिस्तान या कतर इसका सही आंसर है कजाकिस्तान जैसा कि आप लोग मैप में देख सकते हैं यह कजाकिस्तान हमारा एक Central Asian Country है अभी हाली में इंडर्गर्मन गर्मन ने एक MOU Sign किया है 7th round of Foreign Office Consultation जब हमारी मीटिंग चले थी उसके अंतरवर्गत के पर में थोड़ा देखते हैं कजाकिस्तान जो है यह Central Asian Country है जैसा कि आप लोग मैप में देख सकते हैं और इसके neighboring country कौन को से भी रस्या हुई चैना हुई किर्गिस्तान हुई और साथ में हमारा यहाँ पर उजबेकिस्तान भी है ठीक है और हमारी यहाँ पर एक अराल सी है यह भी काफ़ी फेमस अराल सी है यहां पर कैस्पेंस ही है यह सारी इसके नेवरेंग और हमारी कंट्रीज है और कजाकिस्तान की जो सबसे इंपॉर्टन बात है कि वर्ल्ड का लार्जस यूरेनियम प्रोडूसर है बिल्कुल आपको ध्यान में रखना है कि वर्ल् इसके प्रेज़डन है और हम लोग देखें कि इंडिया और कजाकिस्तान जो है यह के मेंबर हैं दोनों स्यों के मेंबर से इसके अभी मीटिंग हाली में हुई थी और उसका चेर्मन कौन था इस बार तो इस बार रस्या था उसका चेर्मन अब हम लोग डिसकस करेंगे एक और भी खाली में कुश्चन अभी काफी न्यूज में है क्योंकि जपान ने एक लैंडमार्ट डिफेंस जिल साइन किया किसी कंट्री के साथ वो काफी चाइना में उसकी कारण से गुस्सा है तो किस कंट्री के साथ साइन किया है आपको बत है कि कॉंटर में जस्ट वो लेगा दोनों कंट्री के के खिलाफ तो आपको ध्यान में रखना है कि जपान और ऑस्ट्रिया ने यह प्यक्ट साइन किया है अब हम लोग देखते हैं कि प्राइम मिनिस्टर जपान के प्राइमिनिस्टर कोन है तो जपान के प्राइमिस्टर ह चालू किस्टेट में चाला किया गया है गोवा अरमाचल प्रदेश गला या फिर गुज्राट रहा सब्सक्राइड पर आंफिक और हमारा एज करके हम लोग जो energy solution बनाएंगे किसके लिए बनाएंगे रूलर और agriculture कंजम्शन के लिए हम लोग बनाएंगे और यह कहां पर setup होगा यह setup होगा गोवा में तो यह चालू किसके दौरा क्या गया है चालू क्या गया है हमारा energy efficiency services limited के दौरा तो हम लोग आगे इसके बारे में थोड़ा ड्रीडल से देखते हैं अब हमारा जो energy efficiency services limited है यह हमारा एक joint venture है आपको ध्यान रगना है कि यह हमारा joint venture है joint venture किनके बीच में है एंटीपीसी है पावर फिनांस कॉर्पेशन है रूलर एल्टिसिटी कॉर्पेशन और पावर ग्रीड के का यह joint venture मिलकर के बना था यह single entity की दौरा नहीं बना है यह 3-4 energy companies मिलकर के इसको बनाई थी और हमारे यह setup किसके अंदर किया गया था मिनिस्ट्रियों पावर के तहत किया गया था अब हमारा यह देखना है यह energy efficiency services limited काफी famous है कि दो स्कीम के कारण दो स्कीम का नाम है उजाला और SLNP SLNP बोले तो स्ट्रीट lightning national program तो उजाला जो है इसमें हमारा LED बल्च को distribute किया गया था काफी world scale पे इंडा में काफी large scale पे किया गया था इसलिए इसको world का largest domestic lightning project भी है यह आपको इसलिए ध्यान रखना है कि उजाला स्कीम किसके दोरा किया गया था तो EESL के दोरा किया गया था उसी तरह कि SLNP भी है जो कि हमारा street lightning national program है यह भी हमारा world का largest street lightning replacement program है इसलिए आपको ध्यान रखना है कि उजाला और SLNP दोनो EESL के दोरा ही किया गया था हमारा next question related है renewables 2020 analysis and forecast to 2025 project यह कौन सी यह report अभी publish हुई है कौन सी और इसको पब्लिस किया है Greenpeace UN International Energy Agency या इन में से कोई नहीं इसका सही आंसर है International Energy Agency International Energy Agency जो है हमारी एक autonomous body है इसका की headquarter हमारा Paris France में है अब यह हम देखेंगे यह बना क्यों था यह बना था हमारे 1974 में जब हमारी oil crisis हुई थी OPEC कारण के कारण इसके खास बात है कि यह हमारा इसमें membership तभी आप ले हो सकते हैं जब आप इसके OECD के member हों अधरवाज आपको membership इसकी नहीं मिल पाएगी और इसका एक important report भी publish होता है जो आपको रहाद रखना है उसका नाम है इनर्जी आउट्लूक रिपूर्ट इनर्जी आउट्लूक रिपूर्ट किसके तवह अपकाश सित होता है वो होता इंटरनेस्टान एनर्जी एजनसि के तवरा अब हम लोग discuss करेंगे 1.5 diplomacy होता क्या है option A है official discussion होता है unofficial dialogue होता है या people to people diplomacy होता है या none of these होता है इसका सभी answer है यह हमारा none of these होगा क्योंकि इसमें हम लोग official और non-official मिल करके हमारे disputes से उन पर काम करते हैं अब track 1 में देखिए track 1 में क्या होता है कि हमारे government officials आपस में discuss करते हैं one country to other country अट्रैक 2 में क्या होता है इसको बैक चैनल diplomacy भी बोलते हैं और इसमें हमारे dealing होती है वो होती नन ओफिसल्स द्वारा मतलब कि हमारे NGOs बिजनेसमें इसमें बैक चैनल में discuss करते हैं तो 1.5 कहां पर आएगा दोनों के बीच में है तो इसमें हमारे officials और non-officers मिल करके discussion करते हैं इसलिए हमारे इसको बोला जाता है 1.5 diplomacy आगे बढ़ते हैं हमारा आज का last question लिटेट है अभी एक book प्रकासित होने वाली है autobiography आयाम नू मसीह यह किनके life पे लिखी जाएगी इन्होंने काफी अच्छा काम किया था क्रोना के समय में काफी humanitarian support प्रवाइड किया हमारे migrants workers को इसलिए यह काफी famous हो गया है अभी और इनके अभी book लिखे जा रही है यह book लिखने में उनकी help कौन करेंगी तो मीना एयर करेंगी उनकी help और अभी साथ में आ आज का question and answer का session समापत होता है आज़ा करते हैं आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो खुर्पया करके like, subscribe करना ना भूले और हाँ इस PPT का PDF आप हमारे टेलिग्राम चैनलन से भी download कर सकते हैं thank you very much अरे दोस्तों स्वागत करते हैं अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आता है तो खुर्पया करके like, subscribe करना ना भूले और इस PPT का PDF आप हमारे टेलिग्राम चैनल से भी download कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का first question है वर्ल्ट फिलोस्पीडी कब अब्जौर किया जाता है तो उसका सही क्या answer है नैंटी नॉम्बर को वर्ल्ट फिलोस्पीडे ऑपजौर किया जाता है जो हमारा कोई भी डे याद करना होता है तो उसके लिए आपको कंटेक्स्ट याद करना सबसे जरूरी है जैसे हमने याद किया था सिक्स्टीन नॉम्बर को हमारा नैसल प्रेस डे मना जाता है की अर्वक स्टीन नॉम्बर को किया था तुम्हारा आयरुवेदा यहान कीytt sah इस तुमारा यॉम्जार उथा बरको सारे देट से याद करने में सब्सक्राइब बार में सब्सक्राइन कैसे उसने ट्रश नवरा सिर जैए 15 इसलिए यह इसीन्यारκ होड़े हुआ रश को इसलिए हम लोग इस बार मना रहे थे 19 दौमबर को फिलोस्पी डे और इस सल का थीम क्या है इस सल का थीम है इंपॉर्टन साफ फिलोस्पी टाइम सब क्राइसी सीम देखके साफ पचलना है कि हमें कोवीड का इस पर इंपक्ट पड़ा है अब फिलोस्पी का थिंकिंग को प्रमोट कर रही है करोना के टाइम में आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स कुशन लिटेट है बंसी टर्म से लिटेट है आपको बताना यह आखिर है क्या लाइट मसीन गन एंटिन टैग गैडिन मिसाल है मल्टी रोल हेलिकॉप्टर है या फिर एरियल टार्गेट है तो अब यह क्यों होता क्या है हमारी जो डिफेंस फोर्सें उनकी रिक्वार्मेंट थी कि हम लोग कोई भी मुविंग टार्ट को सूट कर सके सौट रेंज में तो उसी के तहट यह क्यों को बनाया गया जिसका नाव में क्योंक्रेक्शन सर्फेस टू एर मिसाल सिस्टम इसमें कोई भी जमीन से हव में मार करने के लिए को टार्ट को सूट किया जा सकता है और इसकी रेंज क्या है तो रिसकी रेंज है 30 किलो मेंटर और इसके तहट जो है एक सिंगल स्टेश सॉलिद प्रोपलेंट रॉकेट का इस्तमाल किया गया था आपको इस बात का ध्यान अब बा तो टार्गेट सूट हुआ था उसका नाम था बंसी इसी से हमारा कोस्टन फ्रेम हुआ था तो आपको यह तीन चार जो फैक्स इंपॉर्टन फैक्स के टेस्टिंग में आगे बढ़ते हैं अब हुआरा कोस्टन लिटर्ड है एक्स लिटर्ल क्योंकि इसकी हाल फ्राले मिटिंग चल रही है इसको कौन चेहर कर रहा है फिलिपीन्स मलेसिया सिंगापूर या थाइलेंड तो सही आंसर है इसका मलेसिया, मलेसिया अभी इसकी मीटिंग चेर कर रहा है, अब हमारी ये बात आती है कि मलेसिया के पीम अभी करेंट कुन है, तो मलेसिया के पीम अभी है, मुयूद्दीन यासीन अभी पीम है मलेसिया कि जो इस मीटिंग को चेर कर रहा है, अभी आज ही यूज में आया है कि साय डोनाल्ड ट्रम्प इस मीटिंग को वर्चुली एटेंड करेंगे अपड़ा एपक के बारे में देखते हैं एपक का फुल फॉर्म होता है एस्या पैसिवी एकनॉमिक कॉपरेशन होता है तो इसको नाम देख की समझ में आ है एसिया पैसिवीक तो हमारी एसन कंट्रीज है और साथ में हमारी पैसिवीक कंट्रीज है तो इधर हम लोग देखेंगे उनकी किर्थी मेंबर्स है तो मेंबर्स हमारी है इसमें ट्वंटीवन ट्वंटीवन मेंबर्स है तो इसका हेड़कॉर्टर कहां पर पढ़ता है हेड इंडिया इसका मेंबर नहीं है इंडिया एपक का मेंबर नहीं है और इसमें जो 21 कंट्री है आपको नाम इनको ध्यान में रखना है क्योंकि इस बाए UPSC में भी कुछिन पूछ दिया गया था G20 के मेंबर्स कौन-कौन से हैं और हमारा एपक बनाया किस ले गया था जो एपक बात यह है इसमें लगभग वोल्ड के 60% of GDP इसके मेंबर्स हैं और 50% जो होता है यह इसके एपक मेंबर्स के जो इसके मेंबर्स हैं उनके उनके कारण होता है और इसका टोडल पॉपलेशन जो इसके मेंबर्स का है वो 2.8 billion है आगे बढ़ते हैं यह परमसिद्धी नाम से अभी काफी टर्म न्यूज में आ रहा है तो आपको बताने यह क्या है एक्जो प्लैनेट कॉमेट इंडिन सूपर कंप्यूटर या फिर रोबोट उसको सही आंसर है सूपर कंप्यूटर थोड़ा देखते इसके बारे में परमसिद्धी है यह हमारा सूपर कंप्यूटर है जो बनाया गया था किसके दोरा सीडेक के दोरा सिडेक ने मिलकर के डिपार्टमूंट औफ सैंसे अं तेगलोजी और मिनिस्ट्री ऑफ एलेक्ट्रोनिक्स एं इन्फॉर्मिशन टेकलोजी के साथ मिलकर की बनाया था तो यह मिशन का नाम था निशन मिला था टॉफ 500 सूपर कंप्यूटर से इसलिए हमारा नियूज में था आगे बढ़ते हैं जूस जैकिंग एक टर्म है आपको बता नहीं यह है क्या एटम कार्ट स्कीमिंग टेखनीक है या साइबर एटक है जो हम लोग कम्यूनिकेशन बात करते हैं उसको हैक करने के लिए सब्सक्राइब करते हैं तब हम लोग होता है यह होता है तो उसको बहुते हैं यह काफी हमारे टैली लाइफ में यह सभी लोगों के लिए इंपोर्टन थोड़ा देखतें इसके बार में ज्वी कि होता क्या है ये जैसे कि या हमारे एरपॉर्ट में या फिर Dip स्टैंड में या फिर आप फ पहल या तो इसरे कोई भी आपका父 टाइक करेदिो करने करने के लिए दाइट्ब ऐसे कोई अब करने क foss ut at करकर दें तो इसकी लिए आपको जो है फोन में पैटन का इस्तमाल कहीं ना करें आप फिंगर प्रिंट का इस्तमाल करें तब यह होना थोड़ा थोड़ा मुस्किल होता है और इसको बचने के जिम्दारी खुद आपकी है क्योंकि अगर यह एक बार यह मालवर इंस्टॉल हो गया तो आपका फोन हैक हो सकता ह और आपकी sensitive data copy की जा सकती है किसी भी remote location से इसलिए हमारा juice jacking क्या है यह एक तरक से cyber attack है जब लोग यूस भी charging के थ्रू होता है काफी important है हमारे daily life के लिए आगे बढ़ते हैं यह हमारा अभी news में काफी बना हुआ है तो GIS one district one product digital map of India कौन से ministry के दारा चालू किया गया है इसका जो यह जो मिसन है one district one product यह जो मिशन है इसके तग क्या क्या गया है कि एक district में ज्तने भी प्रोड़क्ट होंगे उनको सभी को मिला करके mapping किया जाएगा और सभी stakeholders को एक जिँगा पर link किया जाएगा ताकि हम skip team stakeholders सभी को को ब् teralitywach भी किसी समान बेचना है किसी Fitness STaste management उसको लिंक कर दिया जाएगा और एक हमारा डिजिटल लिटा तैयार होगा यह हमारा किसके दोर चालू किया गया है चालू किया गया है हमारा फूड प्रोसेसिंग इंडेस्ट्री के द्वारा वॉल्ट ट्वाइलेट डे यह कब अब्जॉर्ब किया जाता है 17 नॉवंबर 18 नॉवंबर 19 नॉवंबर 20 नॉवंबर अभी हमने देखा कि हम लोग 19 नॉवंबर को फिलोसफिय डे भी मना रहे हैं तो उसका सही आंसर है 19 नॉवंबर इसका मतलब यह हुआ कि हम लोग 2020 में 19 नॉवंबर को फिलोसफिय डे भी मना रहे हैं और वर्ल्ट ट्वाइलेट डे के बारे में देखते हैं यह जो हमारा world toilet day है तो इसका conveyer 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 कौन है इसका conveyer है world UN water इसका जो में conveyer है इसका है जो संयोजक है यह है UN water यह कब मना जाता है नाइटीन नॉबंबर को यह हमारा जो था सब 2001 में world toilet चालू किया गया था लेकिन इसको UN General Assembly के दवारा 2013 में अडॉप करके 19 दौबर को हम लोगों को वर्ल्ट ट्वालेट डे बना दिया गया अब इस साल की थीम क्या है इस साल की थीम है हमारी Sustainable Sanitation and Climate Change जो हमारा SDG Goal 6 से लिंग्ड है इसलिए आपको ध्यान रखना है कि वर्ल्ट ट्वालेट डे कम मनाय जाता है यह मनाय जाता है हमारा 19 दौबर को और इसकी कन्वेनर कौन है इसकी तो कन्वेनर इसकी है यूएन वाटर अभी न्यूज में यह बना हुआ है आपको बताना कि गोवा की फॉस्ट वोमन गौवर्णर कौन थी फोटो देखके अगर आपको पता हो तो आप गैस कर सकते हैं मिर्दुला सिना सार्द वोमन गौवर्णर थी अनकी हाली में भी डेथ हुई है और गोवा में और दूसरी चीज़ क्या हुई थी हमने कली देखा था गोवा में इंडिया का फॉर्स्ट कन्वेन कन्वर्जर्स प्रजेक्ट भी चालू होने वाला है वो किसके दोरा चालू किया जाएगा एनरजी सर्विसेस और गोवा की जो हमारी जो डिपार्टमेंट आफ न्यू रिनुवेल एनरजी है उसको मिल करके वहां पर चालू कर रही है इसके बार में हमने कल डिडियल से डिसकस किया था आप हमारे कल की वीडियो में देख भी सकते हैं आगे बढ़ते हैं हमने यह लिस्ट प चोल लिए हमारी इंडियन नैसनल कॉंगरेस की और इंडियन कौन से है तो इंडियन बॉंड वुमन प्रेजिट नौन कॉंगरेस की कौन थी तो वह सरोजनी नाइडू है हमारी जो निर्मला सीतर रमन है यह फॉर्स्ट फुल्ट टाइम वुमन फिननस मिनिस्टर है और में यह बात आपको सब को पता ही होगी इंडिया की फॉर्स्ट वुमन प्रैम मिनिस्टर कौन थी वो थी इंद्रा गांधी और उन्हें ही भारत का पहला वुमन जो फॉर्स्ट लेडी थी वुमन लेट वुमन थी जिनको की भारत मिला था यह कुछर हमारा लेटेड यह एस यह की फॉर्स्ट डτοअप कहाँ पे चाप किया जा रहा है केरला गुजरात महारास्ट या करनातक ौसका महारास्ट के पारवन्य बिस्टिक में यह चाप किया जा रहा है यह 30 एकड के एरिया में इसको स्टप किया जा रहा है तो जायभवानी वोमेंस कॉपरेटीव tex Tambi ya हमारी एसा की फिस्ट होगी सोलर पावर्ड टेक्स्टाइल कि और हम हम थोड़ा सा कल डिसकस करेंगे इंडिया इंट्रनीयाशनले इलाइंस के बारे में क्योंकि लक्जंबर जो कंट्री है वह इसको जॉइन करने वाली है जो इसकी अभी मीटिंग हुई है इंडिया के साथ इसको हम लोग कल के नीज में डिसकर्शन करेंगे हमारा आज का लास्ट कुस्चन है इंडिया अभी कौन सी स्टेट ने गौव करवनेट को एस्टाबलिस किया है MP हरियाना उर्तर प्रदेश या गुजरात उसका सही आंसर है मर्द प्रदेश मर्द प्रदेश को अभी हाली में वहां पे गौव कावनेट बनाया गया है यह आपको ध्यान रखना है अभी मर्द प्रदेश में कुछ-कुछ और भी इंपोर्टन इवें जो टैगर रिजर भी है उसको युनस्को दारा वर्ल्ड नेटवर्ट पर बाइस्वर रिजर में भी एड़ किया गया था इसका साथ हमारा आज का कुस्टन आंसर का सब्सक्राइब करना ना भूले और इस पीपीटी का पीडिएफ आप हमारे टेलेग्राम चैनल से भी को भी डिसकस करेंगे इसलिए आप इस वीडियो को अन तक देखिए अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आता है तो किरुप्या करके लाइक से और सब्सक्राइब करना ना भूले और इस पीपीटी का पीडिएफ आप हमारे टेलिग्राम चैनल से भी डाउलोड कर सकते हैं मालडोवा रूमाणिया लग्जंबर्ः या माल्टा dalam ऐगल इसको लूडवा याली आंतर इसका लते बार हुआ के बारे में देक् it lysacak अपनूस Bluetooth यापलोग में देख सकते हैं देसका भीपश्रांस हुई Belgium ूई और हमारी जर्मनी ही और यह की प्रदान मंत्री किया है किरनशी ये यूरो पेने का मेंबर है अब कया हुई लगजमबर्व सिटी के एक अब सबसे क् der बात ये है लगजमबर्व जो है वर्ल्ड का हाईएस्ट है GDP पर कैपिटा लगजमबर्व का इसलिए आपको ध्यान में रखना है कि लगजमबर का वर्लोड में सबसे ज़्यादा GDP per capita है बहुत अमीर देश है काफी अमीर देश है यह काफी पॉपलेशन भी कम है लेकिन अमीर भी बहुत ज़्यादा है सबसे ज़्यादा है GDP per capita पूरे वर्ल्ड में इस बात आपको ध्यान रखना है और यह हमारे इनके प्रधानमंतरी है जेवेर बेटल य यह लैंड लॉक कंट्री है इस बात को भी आप ध्यान रखेंगे आगे बढ़ते हैं यह जो अभी एक ग्लोबल स्ट्राटेजी चालू की गई है तो सर्विकल कैंसर को इलमेट करने के लिए आपको बताना है कौन सी ओर्डनेशन के दौरद चालू किया गया है WHO UN Women या फिर यूनेस्को या फिर कोईलेशन ओफ फॉर कोईलेशन फॉर एपडेमिक प्रिपेडनेस इनोवेशन इसका सही आंसर है डबलो एच्चो जो है एक यून की स्पेसिलाइज एजनसी है इसके नाम में यून नहीं है जैसे कि यूनेस्को में रहता है इसके नाम में कोई भी बहुत है और यह बनी थे कब 1948 में अब दिमाग में यह भी है कि आता है कि इसके हैड़कोर्टर कहां पर पर एक्जाम में पूचा जाता है इसका है जन्यवा में है सुजलैंड में अब इससे एक और चीज है कि वर्ल्ड हेल्स डे भी डबलो एक चोश से ही रिलेटेड़ है इसी दिन से फंक्शनि करना चालू करी तो इसी दिन को बना दिया किह वर्ल्ड हेल्ट डे अपको अब ध््यान में रहेगा ऐसे मामारा हो इस डेभलो कि काम करना चालू करी अब अब आपने को भूर्य रोख्यों को आपको ध्यान होगा है हमें यहां तीवी पर करते हैं उनका नाम थो यह और च भूऽ सब्सक्राइब बोड में एलेक्ट हुआ है आगे बढ़ते हैं हमारा नेक्स कुशन लेटेड़ है टीम हैलो इनिसे लेटेड़ है आप और साथ में बताना है कि यह क्या है यह है क्या चीज को इसक्या एक स्ट्राटीजी है कार्वन एमिसन को रोकने के लिए या फिर ग्लोबल अंतर बच्तु प्रलोट्की मॉक्राइड है तो सभी आंसर है इसका यह हमारा जो मिशन्फॉर्मेशन को रोकना है जो को और वैक्सिन के चल रहे हैं अभी हो कहा रहा है कई सारे जो हमारे और जो है गलत फैमिया फैलाई जा रही है सोसल मीडिया पर कोड़ा वार वैक्सिन के कारण के लिए तो अभी क्या है कि कोड़ा वैक्सिन आने वाली है तो उसी जो मिस इंफॉर्मिशन को रोकने के लिए हम लोग पॉस्टिव निउस को फैलाने के लिए यह यूएं के दौर तो इसलिए निउस में बना हुआ है आगे बढ़ते हैं यह महाजन कमिशन रिपोर्ट अभी न्यूज में काफी आ रहा है आपको बताना है यह किसी से रिट्रेट है नर्सी रेगलेशन ऑफ घोस्ट नेट्स इन डीप सी या फिर ऑप्शन सी है बॉर्डर डिस्पूट बि महारास्त करनाटक चिली होता है क्या कि महारास्ता और करनाटक का में क Sahib को लेकर डिस्प्यूट है क्योंकि कुछ ए recent par GTA की पॉपलेशन जादा है जो अभी करनाटक में है तो उसको महराष्ट अपने अंदर लेना चाहती है इसलिए हमेशा डिस्टूट लगा रहाता है तो इसी को ले करके अभी एक कमेंड भी आया था अजीत पवार का इसलिए दुबारा न्यूज में आ गया है अभी फिर इसी वैंद फिर में करनाटक और महराष्ट पे एक कमिटी बनी थी सेंटर के दुआरा तो उसक मिटी के हैड ब्रढ़ थे चीव जस्टिस महर्चन महाजन जिनकी कमीटी की रिपोड करनाटका दर्दवर्ण कर ली गए था कि हमारी महारा रिजक्रन कर देख आ गया था इस कमीट मेरे फ़र्ड टीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है बिल्कुत दिमाग में रखना है आपको है और सबसे इंपॉर्ण बात यह है यह प्राइम मिनिस्टर अफ जम्मू कस्मीर है जो फर्स्ट अफ जो घ्मू कस्मीर बने थे तो यही आदमी है जब 1947 में फिक है आंब को धिमाग में रखना है कि जस्टिस मेहरचन महाजन फॉर्स प्राइम मिनिस्टर ऑफ स्टेट थे जमून कस्मीर के और साथ ही जो हमारे एक सेशन हुआ थे इस्टेट का इंडिया में तो इसमें का इनका बड़ा रोल अदा किया था और आपको लग रहा हो कि प्राइम मिनिस में सबने थे समय संब्सुआ और r把 1975 के चीफ मिनिस्टर बनने लगे उसके पहले हमारे प्राइम स्टेट बनते थे प्राइम मिनिस्टर अगे बढ़ते हैं में नागरा भी हाली में क्या हुआ है कि Registrar General of India जिसके बारे हमने थोड़ दिन पहले पढ़ा था उसने बुला है कि जो कुष्चनायर है NPR की वह भी finalize लगब लगब हो गई है तो इसका इस बारे में देखते हैं इसका first option है it is a database containing the list of all citizens of the country option B is NPR is a mechanism outlined in a set of rules framed under the citizenship act 1955 तो इसका सही answer है only सही है क्योंकि इस सारे citizen को नहीं हम लोग देख रहे हैंिसमें सारे resident को देख रहे हैं resident का मतलब होता क्या है वह आगे देखते हैं resident का मतलब होता क्या है usually you should recent कि sapर रहे है तो वह आदमीं तो आपको ध्यान लगना है सिर्ट नहीं पूरे रेसिडेंस जो फॉर्णर भी है जो यहां पर रह रहे हैं चैमेने से ज़्यादा उनको भी काउंट किया जाएगा ठीक है और हमारी फॉर्स्ट एंप्यार कब चाल हुई थी हमारी फॉर्स्ट एंप्यार चाल हुई थी 2010 में अच्छ फिर दिमाग में ये बाता आता है चाहिए लीगली बैंग है कि लीगली सही है फिर इसको बैंटीन फॉर्ट एक्ट थी 1948 ने संसरे सप्म लोग को करना है रूज कैसे बना हुआ है तो वह हमारी रूज्स बनी वह इंग तुर — 1555 की तरह कि बना हुए है और साथ मीं यह पोड़ीटा क्लेक्शन हो रहा है सब्सक्तों में शुर्ण nerh например, सक onze हमाइब चाहली है कि मुंभई अ morph Highway में कुछ डॉक्टर्स ने उसकरणा छालोब किया है कि कई सारों लोगों में ये देखा जा रहा है बैस धुके देखा जारा है तो इसका सही आंसर है बोद गलियन वाय सुन्डरम जो है यह पैक्टिरा वायरस दोनों से होता है यह है क्या अक्चली टो एक यह वेरी रेर डिसीर है ऑटो इम्यून डिसॉर्डर है जिसलों कि हमारा इम्यून सिस्टम जो है हमें बिमारी को ठीक करने की बजाए खुद ही हम हमारे प्रफिरियर नश्डर करें तो घंड यहे है कि इसमें हमारे प्रफियर नर्व सिस्टम क्या होता है जो हमारे नर्व्स हों डिर्फरेंति रिफ्रेंट साथ इसलिए इस पर रिसर्च किया जा रहा है आगे बढ़ते हैं अब एक क्या है यह अभी न्यूज में बना हुआ है यह क्या कोविड-19 वैक्सिन है यह एस्ट्रोइड है यह सेकलोरिज्म फ्रांस है या फिर कुछ है इन में से कोई नहीं तो लेसीट जो है हमारा जो एक सेकलोर के लिए काफी हंगामा चल ला है जबसे एक टीचर को वहाँ पर मार दिया गया था तो इसमें नहीं जाना है हमें बस देखना है एक्जाम में क्या क्या आ सकते हैं तो लेसीट हमारा जो है एक सेकलोरिज्म के लिए टर्म है फ्रांस का अब आपने यह न्यूज में अभी द करने के लिए ताकि पोचर्स उसको मार नहीं पाएं उसका सही कंट्री आपको बताना है यह तंजानिया यूगांडा मोजैम्बिक यह केनिया तो इसका सही आंसर है केनिया और जो है यह वाइट होता क्यों है यह लुसिज्म के नाम से जो जेटिक कंडिशन है उसके कारण से आपको इस बात का भी ध्यानक नहीं किसले होता है लुसिज्म के नाम से होता है इसकारण से वाइट होता है तब फिर स्कीन में हमारी कोई पिग्मेंटेशन नहीं होती है यह हमारे जिराफ है इनके बार में देखते हैं जिराफ जो हमारे अफुरिका के सब सहारन रिजन मे मिलते हैं सब कर निए सब्सक्राइब और यह जो है और यह पानी को बहुत कम पीते हैं कर दिन के दिन तक पीते भी नहीं है और जो जैसे हमारी fingerprint अलग होती है तो इनके जो हमारे spots होते हैं वो भी अलग होते हैं किसी भी जिराफ का सेम नहीं होता है और जो यह लोग सोते बहुत कम है यह मात्र 5-30 मिनट सोते हैं ठीक है आपको इस बात का ध्यान अखना है कि बहुत कम दिर सोते हैं क्योंकि इन पर दे जान रखना है और इसकी आयूश्य स्टेटस क्या है तो वह है उसकी वन्रेबल स्टेटस है ठीक है आगे बढ़ते हैं अभी हाली में छट पूजा को आपने काफी न्यूज में देखा होगा तो आपको बताने कौन से भगवान किसमें पूजा होती है लौड सीवा सूरिया विष्णु या ब्रह्मा उसका सही आंसर है लौड सूरिया यह बिहार का काफी फेमेस फस्टिवल है जो कि आज ही कंप्रूड किया गया है इसमें जो सूर्य देवता की पूजा होती है उन्हें धर्ती पे जीवन को संपन्ने करने के लिए उनकी पूजा की जाती है और यह हमारा जो एक कुष्टन है रुपे कार्ड कौन से और नेसम के द्वारा चालू किया गया है रबी आई एनपी सी एई सेभी या वीजा अभी हाली में न्यूज में क्यों है तो हमारे नियूज में इसलिए है क्योंकि हमारे परदान मंत्री जी ने भुटान पी एम के साथ व गई यह एक जो बनाए गे ती यह बनाए घिती और आइबियाई और आई बैंकिंग अस्यूसिएशन के दौरा मिल करके इनके गाइदेंस में बनाए गए थी और इसमें जो स्टेकोंडर्स को न से थे तो स्टेकोंडर्स इसमें तो थे पॉबलिक सक्टर बैंक भी थे प्र यह हमारी not-for-profit company registered है under Companies Act 1956 के तहथ registered है अब यह काम क्या करती है यह हमारा जो retail payment होता ना सबका उसके अधिये एक umbrella organization बनाए गई है अब किस तरह के काम करती है तो तीन-चार major जो functions है नाच है जैसे कि national automated clearing house इसमें क्या होता है इसमें जो है यह हमारी जो subsidies को हो गया इंट्रेस्ट हो गया salary pension को जो है यह इसमें इस्तिमाल होता है NPCI के दोरा यह बनाया गया नाच को और दूसरा क्या है immediate payment system जो हम लोग फोन पे यूज करते हैं यूपियाई यूज करते हैं वो भी इसी के दोरा चालू किया गया और जो हम यह आधार से पैमेंट करते हैं और रूपे काटतों एक question से लेटेड़ ही है कि अगे बढ़ते हैं हमारा आज का लास कोशन है 2020 का बुकर्स प्राइज किसको मिला है तो सही आंसर है इसका सगी बेन बुक को मिला है सगी बेन जो बुक है हमारी डगलस स्टूर्ट दौरा लिखी गई है उनकी ये पहली नोवल है इसी के साथ हमारा कोश्चरांस प्राइज सेसन समापत होता है आसा करते हैं आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगा तो कृप्या करके लाइक से रहां सब्सक्राइब करना ना और हाँ इस प्प्ट का पीडियाफ आप हमारे टेलेग्राम चैनल से भी डाउलोड कर सकते हैं थैंक्यू वेर मच है दोस्तों सवागत है आपका एक्जाम मंतन में आज आए बाइस तारिक और हम लोग आज डिसकस करेंगे 22 नॉम्बर की इंपोर्टन कोसें और अनसर साथ अगर आपको मारे वीडियो पसंद आता है तो क्रिप्या करके लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना बोले और हाँ इस पीडियाफ आप हमारे टेलिग्राम चैनल से भी डाउलोड कर सकते हैं तो चलिए सुरू करते हैं हमारा फॉस्ट को सब्सक्राइब है विलू वार् है फर्स टाइम इंडिया में तो यह जो देखा गया यह कहां पर देखा गया है यह देखा गया हमारे विल्ला यानी पंचकारी पैडिफिल्ट में देखा गया है और हो सकता यह पहले भी देखा गया हो लेकिन चूकि इसका साइच छोटा होता है और इसके जो पर होते हैं वो साल में दो बार चेंज होते हैं तो इसलिए इसको इंटिफाय नहीं कर पाए होंगे मीबी बार डिटेल से इसके बारे में यह जो बड़ होती है यह हमारी वन ऑफ दो लॉंगेस्ट माइग्रेटिंग स्मॉल बर्ड में से एक है क्योंकि इसका साइज काफी छोटा होता है और इसका वेड़ भी मात्र 10 ग्राम है बतलब बहुती हलकी चिडिया से है और लेकिन इसके फेदर काफी लंबे हैं तब ही दूर तक माइग्रेट कर पाती है और इसका अगर हम लोग कहा है है तो हैब्रेट जो है अगर आप यल्लो जो एरिया देख रहे हैं यह ब्रीडिं रीजन में आ जाती है इसलिए आपको ध्यान रखना है कि विलो वार्बला क्या है विलो वार्बला एक चोटी सी बर्ड है और इसका जो आयूसीन स्टेटेस है वो क्या है वो लीस्ट कंसर्ण है मतलब कि इसका पॉप्लेशन काफी ज़्यादा है कि हमारे नेक्स कुर्शन इंडिया और दूसरी कंट्री कौन सी है इसका इंडिया ने फ्रांस के साथ मिल करके इसको स्टेबलिस किया है अभी हमारे जो हमारे पीम और लग्जंबर के पीम जो जेवेर बेटल है दोनों ने डिसाइड किया कि वो इंट्रेशन सोलर लाइंस में सामिर होंगे इसलिए निउस में है थोड़ा इसके बार में देखते हैं इंटरनेसल सोलर राइंस जो है यह बना था हमारा 2015 में 2015 में हमारी चल ले थी पैरिस में यूएन एफ सी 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 की तो उसके तहत यह एस्टैबलिस किया गया था और इंडिया और फ्रांस के दौरा यह मेंली चालू किया गया है हमारे जो संरेज हैं वो जादा पड़ती है हमारे ट्रॉ Boris जाधा बड़ते हैं हमारी ट्रॉपिक ऑफक़ष कैंशर और ट्रॉपिक और तो इसमें इनुन ने क्या किया कि जितने यहां पे मेज़र कंट्रीज हैं जो इनके बीच लाई करती हैं यहां पर सन की इंसिदेंस जादा है सब को एक साथ एकटा किया और साथ ही इस को बनाया तो इसके जो प्रोस्पेक्टिव मेंबर हैं अभी करीब 121 हैं सभी ने इसको रेटिफाय नहीं किया है और इसकी हेड़कॉर्टर कहा है तो इसके वर्चुल असम्बली विए ती उसमें इंडिया और फ्रांस को प्रेसिदेंट दुबारा सेलेट कर लिया गया है ठीक है और यह कासबात एक बात और इंपर्टन इस और इस से कि यह एक मात्र ऐसा और जो सिर्फ एक सोलर एनरजी पर फोकस करता है और सबसे इंपर्टन बा इसका नाम है इंडिया आगे बढ़ते हैं अभी थर्ड बुच्टन में लेटेट है मिसंद पूर्वोदिया से रिलेटेट है यह किसी से रिलेटेट है रिवर लिंकिंग प्रजेक्ट है या फिर इंटेगरेट स्टील हब से रिलेटेट है रूपे कार्ट से लिंग्ड है या फिर फ्लर्ड मिटिकेशन प्रग्राम है इसका सई आंसर है यह हमारा जो है ड्लप्मेंट आफ इस्टन इंडिया थू इस्टेलिश्मेंट आफ इंटिकरेट सी लगए इससे यह लिंग्ड है थोड़ देखते हैं इसके बारे में अभी हाली में हमारे जो स्टील मिनिस् अच्छा थिस गर्ड वेस्ट बंगॉल और नौर्दन नर्दन पार्ट आनपर्देश जहां पर जो आयरेन ओर की जो माइन्स हैं वो काफी ज्यादा है लेकिन वहां पर अभी वह स्टेट पिछड़े हुए हैं तो यहां पर फोकस करके स्टील हब ड़लप करेंगे ताकि य सब्सक्राइब करेंगे तो हमारा मिशन पूरू अधर रिलेटेड है स्टील हब से रिलेटेड है यह इस्टन प्रीजन में आगे बढ़ते हैं अब हम आरा यह कुछ से लिटेड है नाशनल न्यूबॉर्ण वीक से रिलेटेड है इसका थीम क्या था उसका सभी आंसर है कि सब्सक्राइब करना है ताकि हमारी इंफेंट मोटालिटी रेट काफी कम हो जाए इसे के लिए अवर्डेस क्रियेट करने के लिए हम लोग यह निजशनल नुबॉर्ण वीक मनाते हैं और यह किसे के दोरा चालू किया गया था ऑवweशली यह जो हमारे हेल्थ मिनिस्टर है becoming ELTER तो हमारे हेल्थ मिनिस्टर को ने तो हमारे हेल्थ मिनिस्टर हर्स वर्धन हमारे हेल्थ मिनिस्टर है अब हमारी 2019 में infant mortality rate 32 यह भी आपको ध्यान लगना है हमारा नेक्स कुर्शन रिटेट है लिक्विफाइड नैच्रल गैसे रिलिटेट है इसका फॉर्स स्टेटमेंट है इस नैच्रल गैस प्रिडॉम्टली मीथेन विफ मिक्सचर ऑफ एथेन इसका सेकंड ऑप्शन है इट कॉजस वेरी ले प्रिट्रों तो कम करता है डीजल से साथी चीपर भी है उससे कॉस्टली नहीं है तो अब यह निव्यूज में क्यों था अभी न्यूज में इसलिए था क्योंकि हमारे जो मिनिस्ट्री पेट्रोल है धर्मीन परदाने इन्होंने क्या किया है कि अभी 50 लंजी जो पेट्रो लेंजी होता क्या है इसके बारे में थोड़ा देखते हैं तो प्रैजियंज जो हमारे इसका फुल फॉर्म होता लिक्टीफाइड नैश्रल गैस इसको बोलते हैं यह एक तरह से कलर अर्लेस मतलब कि जिसमें कोई वी गंद नहीं है यह गैस है कालइरलेस ओरलेस गैस है जि से फाइदा क्या होता है कि हम इसको ट्रांस्पोर्टेशन में काफी असानी से हो जाता है और यह जो है काफी इंपोर्टेंट इसलिए है क्योंकि हमारे डिजल से 40 पर संट चीपर है समझ में आया और साथ यह पॉलिशन भी कम करता है तो मतलब यह एंवार्मेंट फ्रेंडली भी है तो महला हमारे दोनों काम का है और उपर से क्या है कि हमारे ट्रक्स में इमिशन होती सल्फर डियोक्साड की वह भी काफी कम कर देता है नेट्रोजन डियोक्साड की नेक्रोजन ऑक्साड की इमिशन भी काफी कम कर देता है तो इसलिए हम लोग को डीजल से डीजल को हम लोग रिप्लेस कर सकते हैं ट्रक्स में और साथी सिपिंग इंड्रेस्ट्री में जहां-जहां डीजल होता है तो अभी हमारा गवर्मेंट का टार्गेट यह है कि पर चालू करना है और अगले तीन साल में करीब 1000 लगा देने हैं अब हमारा देखना है यह और इंपॉर्टन बात बता दें आपको कि हमारी जो वर्ल्ड की लार्जेस्ट एलेंजी एक्सपोर्टर कौन सी है यह कंट्री का नाम है कतर यह कतर कहां पर है कि हमने कई बार डिस इसका सभी आंशर है Ministry of Housing and Urban affairs इस मैं यह चालू किया गया है क्योंकि हमारे सफायी मित्र होते है जो कई सब्छा साफ करते हैं उनकी मिर्तिय हुआती है उन्हीं को देखते हुए उनको जान को बचाने के लिए हमें यह स्कीम को चालू किया गया है अब हम देखेंगे IRNSS क्या है यह न्यूज में फिर से बना हुआ है काफी इंपॉर्टन्ट है हमारे एक्जाम के लिए और हमारे कंट्री के लिए इसका फुल फॉर्म है इंडरन रीजनल नाविगेशन सट्लाइट सिस्टम यह अभी न्यूज में क्यों है क्योंकि इंडरा फॉर्ट कंट्री बन गई है वर्ल्ड में जिसको की इंट्रनेशनल मेरिटाइम और नेशन के जोरा सैंक्शन मिल गया है कि वह अपना सट्लाइट स इस्टम में हम लोग मैरिन एरिया में यूज कर सके है यह देखें कि आयमो है क्या चीज इन की एजनसी है यूएन की स्पेशल एजनसी है जो की सेफटी सेक्यूर्टी जो साथ में हमारी मैरिन का जो पॉल्यूशन है उसको देखती है अब हम लोग देखेंगे आयर एनसस के बारे में तब आयर एनसस है क्या जी यह है क्या एक इसमें आठ सेटलाइट का इस्तमाल हुआ है यह हमारे आठ सेटलाइट का इस्तमाल हुआ है इसमें अभी फिलाद साथ सेटलाइट इसमें एक्टिव हैं तीन है हमारी जियो स्टे इसलिए काफी इसका इंपोर्टेंट बनता है हमारे नविगेसन सिस्टम में अब इसका ऑब्जेक्टिव क्या है इसका अब्जेक्टिव इसलिए हम लोग चालू किये थे इस ताकि हम लोग अराम से अपना खुद का इंडिजिनेस जो सिस्टम डलब किया गया है कि हमें रिलायबल लोकेशन प्रोवाइड किया जाएगा जिससे कि कहीं भी लडाई जगड़ा हो जाए हमारे किसी कंट्री के साथ तो हमें इसी दूसरी कंट्री पे डिपेंडेंट नहीं रहना पड़े तो इसकी एरिया पड़ती है करीब फंदरह किलुमेटर इसका इताय नीज़ी तो नाविुक का फुलपर्म पैने फुलपर में नैविगेशन विद इंडेन कांसलेशन इसका युलपर में इसको दो तरह के सिगनल प्रोलाइट की जाती है एक होता स्टैंडर पर पौजिशनिंग सिस्टम और दूसरी होती है restricted service, तो standard professional system हमारी civilian use के लिए होगी और restricted service हमारी defense forces के लिए use के होगी, आगे बढ़ते हैं, अब ही हाली में अनन्दा नाम से कुछ news में था, यह आपको बताना यह क्या है, कोई bilateral army exercise है, इंड़ा अफगानिस्तान की बीच में, या reusable suborbital rocket system है, या फिर spicy of pipe words in महरास्ट है, या फिर business digital application by LSE है, उसको सही आंसर है, यह business digital application LSE के दौरा चालू किया गया है, इसका फाइदा यह होगा, कि वो लोग पूरे process को complete कर लेंगे, बीना physical meeting के, customer से बीना मिले हुए, वो पूरा form हम भर लेंगे, तो यह इतका से total paperless और completely digital हमारे लो टार्गेट है, डिजिटल इंडिया क उसके हम लोग आगे बढ़ा रहे हैं, तो आपको ध्यान अगना है, आनन्दा हमारा LSE से related है, अब World Fisheries Day कब मनाते हैं, तो इसका origin कब हुआ था, यह origin हुआ था, हमारे 1997 में, जब World Forum of Fish Harvester and Fish Worker की meeting हुई थी न्यू डेली में, और तब हो established किया गा था, World Fisheries Forum, 18 countries ने मिलकर कि इस चालू किया था, यह चालू किया था, ताकि हमें sustainable fishing को promote कर सकें, यह कब मनाया जाता है, यह हमारा मनाया जाता है, 21 नौवंबर को, विसका theme क्या था, इसकी जो theme है, वो है social responsibility in the fisheries value chain, अब इसके अंदर का तीन award भी दिये गए थे, 21 तारीक को, तो उत्तरप्रदेश को award मि land fisheries में, और हमारे Odisha को मिली थी, award मिला था, best marine state के लिए, और Assam को award मिला था, हमारा, best hilly and north eastern states के लिए, अब आगे बढ़ते हैं, अभी हाली में, किसी country, which country has approved the first self-testing kit to detect coronavirus, USA, UK, China, India, तो उसका सही answer है, USA, से, अभी हाली में, एक book, काफी news में है, portraits of power, यह किनके दोरा, इसके author कोन है, वाइवे रड़ी, N.K. सिंग, रमेश पोकरियाल, या अजय मैखन, इसका सही answer है, N.K. सिंग, N.K. सिंग इसके, इनकी autobiography है, यह अभी आपको ध्यान होगा, N.K. सिंग जो हमारे 15th finance commission के भी है, head है, जिन्होंने अभी report president को submit किया है, इसके साथ हमारा आपका question answer session समापत होता है, आसा करते हैं, आपको हमारे video पसंद आया होगा, अगर आपको हमारे video अच्छा लगे, तो किरुपया करके like, subscribe कुरना ना बूले, और हाँ, इस PPT का PDF आप हमारे telegram channel से भी download कर सकते हैं, तो आपको हमारे video पसंद आता है, तो किरुपया करके like, subscribe करना ना बोले, और हाँ, इस PPT का PDF आप हमारे telegram channel से भी download कर सकते हैं, तो चले शुरू करते हैं, हमारा first question काफी interesting है, क्योंकि इसकी हाली में discovery हुई है, यह जो एक term आप देख रहे है, रॉलुडो माइकिस philisticus, या कि ह किसी से related है, क्या एक sea grass है, या फिर या मसरूम की कोई variety है, या bonifix है, या फिर एक sweet बनाना है, तो इसका सही answer है, प्रॉडो माइकिस philisticus जो है, यह हमारी एक मसरूम की variety है, जो हमें मिली है, कहां पर, उमेली है, नौर्थ-East के मिघाले में मिली है, और यह इसकी खास बात पता क्या है, यह light emit करती है, रात को, जैसे कि green color में यह light emit कर रही है, तो जैसे हैं कि आप देख सकते हैं, यह white color, जो हमारा PPT के ऊपर जो चमक रहा है, ब्लैक बैग्रोंड में, उसी तरह के से यह रात को green color emit करती है, वहां पर हमारे नौर्थ-East में, उसी के तहत इसको species को discover के आ गया, तो यह हमारी पहली species नहीं है, जिस फंगी की, जो मिली है, यह हमारी one of the species मिली है, 97 में से one of them include किया गया है, अब हम लोग देखते हैं, फंगी में थोड़े कुछ प्रॉपर्टी देखते हैं, तो यह जो प्रॉपर्टी होती है, उसके होता गया है, इसमें होता यह है कि कोई भी जो organism है, वो light emit करती है, तो इसका मतलब यह हुआ कि हमारे ओशन में भी और साथ में जमीन पे इसके हमारे अनिमल्स हैं, प्लैंट से लिएक करती है, तो इसके अंदर एक लूसीफरेज नाम से एक एंजाइम है, जिसके कारण से यह हमारी जो है, फंगी जो मस्रूम है, वो light emit करती है, अब इसका फाइदा क्या होता है, इसका फाइदा यह होता है, यह से इंसेट को attract कर करती है, उससे फाइदा यह हो गया, उनके स्पोर्स हो गया, वो इस इंसेट को लेकर कि इधर और गिरा देंगे, तो उससे नए और मस्रूम हमारे और पैदा होते हैं, अब हमारा जो यह जो दूसरा इसका प्रॉपर्टी यह है, कि इससे कई सारे फ्यूगी वोरस जो आनि इनिसेटिव से लिटेट है, कि कौन से मिनिस्ट्री दोरा चालू किया गया है, तो इसका सही आंसर है, मिनिस्ट्री यह पेट्रोले में नैच्रल गया, यह जो इनिसेटिव है, अभी चालू नहीं किया गया है, यह और चल रहा है हमारे इनिसेटिव, यह 2018 से चल रहा है, इ यह नीज में क्यों है नीज में इसलिए है कि हमारे जो पी एंजी मिनिस्टर है धंबिन प्रंधान उन्होंने क्या है कई सारे कंप्रेश के साथ कि वह कंप्रेश्ट बाइगास प्लैंट्स को एस्टैबलिस करें अब इसके बारे में थोड़ डिटेल से देखते हैं यह हमारी स्कीम है सतत जी सका तार्गेट क्या है तार्गेट यह है कि 5000 सीबीजी प्लैंट समय लगाने है 2023 तक अगर इसको में देखें तो 15 यह सब्मारे हमारे प्लीसन बीडिक ऑ rolling से क्या होगा और हमें एक तरशेन उस्सट्व जाएगी siadra ऑप तहुए शिंप मेंनियोड्र या होगा कि हमें affordable clean energy transport के लिए मिलेगी तो चलिए आगे बढ़ते हैं हमारा next question related से Patriots से लिएग अभी a फिफटींट्री से इस फॉष्टिंटी समिट आपको बताना है अब एक और term related है G20 से G20 ट्रॉयका क्या है इसका मतलब क्या होता है तो इसका सही आंसर है डी इसका सही आंसर है यह तरह से तीन मेंबर का management group बनता है वो उसको थोड़ा देखते हैं हम लोग इसमें जो G20 ट्रॉयका में होता क्या है कि जो भी current member है जैसे कि Saudi Arabia का current member है लास्ट मेंबर लास्ट प्रेजिडेंट कोन था इसका तो लास्ट जो हैड किया था वो था हमारा Japan 2019 में किया था अब next कोन होगा तो इटली करेगा तो यह तीनों मिल करके सौधियरेबाद जापान और इटली मिल करके ट्रॉयका बनाते हैं और जो भी पॉलिशिस को डिसकस करते हैं तो उन्हीं को एजंडा को आगे बनाने के लिए जो मारे present पास्ट फ्योचर कंट्रीज मिल करके उसको प्रॉइका बनाते हैं उसलिए उसको जीटन्टी ट्रॉइका बोलते हैं अब जीटन्टी होता क्या है जीटन्टी जो है हमारा एक 20 कंट्री का ऑडराइशन जिसमें की 19 कंट्रीज है है और साथ में एक European union है अब इसके खास क्या है कि यह हमारे जो वर्ल्ड में जो भी economic system में क्रैसिस चल रही है एंवार्मेंट में क्रैसिस चल रही है या फिर उस पर discussion आगे कैसे काम करना उस पर discussion करती है तो इसके जो मेंबर्स हैं 20 जो है उनकी जो ओवरॉल जो GDP है वर्ल की 80 परसंट है और साथ में उनका ट्रेड भी वर्ल का 75 परसंट है और इसमें जो है 55 परसंट ऑफ पॉपॉलेशन भी है और इस साल जो UPSC प्रेलिम्स में question भी आया था इसके मेंबर्स कौन-कौन से है इसलिए टॉपिक ह जिसवाद को ध्यान रखना है जैसे नॉर्मली सभी और से में होता है और कि जो प्रेसिडेंशी है वहर साल रूटेट करती है तो हम लोग हर साल 20 मेंबर्स हैं उसमें क्या किया गया इस बीस को अलग अलग गुरूप में डिवाइड कर ले गया हर में कुछ चार-चार जिस ग्रूप को मिलेगी इस ग्रूप मेंबर करेंगे कि हमारे कौन बनेगा उससाब से इसकी प्रसेड़न्सिव रिसाइड होती है अब डेखते ही इसमें इसके डिसकसं किस ट्रैक होता है इंगेजमेंट करते हैं हर एक कंटी अपना एक नॉमिनेट करती है और वो डिसक्स करते हैं से लेटिटेडिटल एकॉनमी से लेटे हैं से लेटेडी इसका फिनैंस होता है तो इसका फिनैंस मिनिस्टर आ साथ में हमारे जो बैंक के जो चंट्र बैंक के गौवर्णनर इसमें डिसक्शन करते हैं आप जी तोन्टी क्या है आपने देखा यह था 19 प्लस यूरोपेन यूनियन है और इसमें जो है है हमारी जोट से अडवांस कंट्री और इमर्जिन कंट्रीज इसका मतलब यह हुआ कि मैं वर्ल के लबब लबग सभी कंट्रीज है अफ्रिका में मात्र एक ही कंट्री है इस पाद कभी आपको ध्यान रखना है सिर्फ सौथ अफ्रीका है इसमें बाकी सभी कॉंटिनेंट से आप देखेंगे बहुत सारे कंट्रीज है लेकिन अफ्रीका मात्र कंट्री है अफ्रिका का जो इसका मेंबर है अब यह कब चालू किया गा था यह चालू किया गया था हमारा 1997 1999 में जब ऐसे फिनेंशल क्रैसिस हुआ था अब यह इंपोर्टन्ट इसले भी है कि हमारा जो 2020 जो समिट है 2023 का वो इंडिया में होने वाला है तो इस बात का वह आपको ध्यान रखना है तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इंडिया टाइम यूस सर्वेस रिलेटेट है कि कौन सी और इसको पॉब्लिस किया इसको उसका सही आंसर है और यह हमारे किसकी डिपार्टमेंट है तो ministry of statistics and program implementation की एक department है तो इसके तहत यह समझ में आता है कि हमारे men और women कैसे कैसे time spend करते हैं 24 गंटे में तो अगर देखेंगे तो men हमारे 50% of time है वो self-care and maintenance में spend करते है जबकि women हमारा 50% ही लब लब करती है और इसमें जहां major difference आता है वो यह सवाले green clear में आ रहा है मतलब कि men है वो employment related activities में 18% time spend करते है जबकि women मात्र 4.2 करती है मतलब कि women हमारी इसमें employment related activities में कम time spend करती है और हमारा जो red clear का woman में देख रहे है यह कहां पर women time spend कर रहे है इस घर के काम काज खाना पीना में ज्यादा उनका time जाता है unpaid activities है जिसको हम लोग recognize में नहीं करते इस ब इस दौरा published कि आगया है तो एनेस दौरा इसको publish किया गया है हमारा अगला question लिटेड है पुत्रा जाय विजन से लिटेड है कौन सी अभी न्यूज में बना हुआ था तो कौन से जो अर्गनाशिय ने इसको अड़ाप कि इसको इसको ऑड़ाप किया है तो इसका सही आंसर ह यह हमारा जो है इसके तहट हमें ट्रेड को बढ़ावा देना है ताकि अभी जो त्रेड में जो को डिक्कत आ रही है कोरोना में तो इसको ट्रेड को बढ़ावा देंगे तो सारी एकॉनमी हमारी बढ़ेंगी अब में मेंबर्स कौन-कौन से हैं इसका फुल-फॉर्म है ऐसिया पैसिफिक एकनॉमिक कॉपरेशन इसका मतलब होगे जो भी पैसिफिक कंट्री की पैसिफिक ओसन है तो वह उसको इसके मेंबर्स हैं इसमें इंडिया इसका मेंबर नहीं है इसके मेंबर्स हैं और 49% आपस में यह करते हैं 2015 के ताथ अब हम लोग देखेंगे एक जो है स्टेट है इंडिया में इसने अभी ओर्डिनेंस लेकिया आई है जो कि बैन कर दिया है ओनलाइन गेमिंग को तो कौन से स्टेट है इसका आपको बताना है तो सही आंसर है इसका अब हमिलाडू स्टेट ने अभी क्या किया है कि ओर्डिनेंस लेकि आई है और ऑनलाइन गेमिंग को बैन कर दिया गया है तो क्यों किया गया है क्योंकि वहां पर कई सारे बिहेवरिल चेंजिस देखे जा रहे थे स्टूनेंस के बीच में तो हमारे कई सारे उनीसन यह कब मनाया जाता है 19 नौंबर 20 नौंबर 21 नौंबर 22 नौंबर तो सही आंजर है 21 नौंबर को हमारा टेलिविजन डे मनाते हैं अब इसमें कुछ कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्स है वह आपको ध्यान में रखना तो यह मनाया उस दिन क्यों जाता है तो हमारा मनाय इसलिए जाता है कि हमारे जो फॉर्स मिटिंग हुई थी वर्ल टेलिविजन फॉरम की वह डिसमबर 21 नौंबर में चालो हुई थी इसलिए इसको इस दिन चलिब्रेट करते हैं और इसमें जो है एक युनाइटन नेशन के द्वारा एक रिजुलेशन भी पास हुआ था इसमें बोला गया था कि एमेर टेलिविजन का इंपैक्ट काफी ज्यादा पड़ता है हमारे डिसिजिजन मेकिंग इसलिए यह काफी इंपोर्टन है और इसको रिकर्गनाइज किया गया था युन के द्वारा अब हमारा टेलिविजन किसने बनाया था इंवेंट किसने किया था तो अगर आपको पता होगा तो अच्छी बात है नहीं पता होगा तो बता देते हैं तो जोनी लोगी बैड न जहां पर टीवी टेलिकास चलो हुआ था इसलिए काफी आपको ध्यान रखना है कि इस टीवी किसने बनाया था टेलिवीजन डे कब था चलिए आगे बढ़ते हैं अब यह हमारा एक ऑपरेशन कैलिप्सो किसी से लिटेट है आपको बताना है उसका सही आंसर है ऑपरेशन क की मुहीम चला रखा है इसके तहट उन्होंने कई सारे रैकेट्स को पकड़ा है अभी अब जिसमें की उन्हें कोकेन और कई सब्सकू को उन्हें पकड़ा है इसलिए यह निज में था तो आपको ध्यान रखना है और संट कैलिप्सों क्या है यह हमारे एक ड्रग स्मेंगल यह तो हमारा हमारी हिमाचल परते सिक्किम उत्राखंड जम्मुगन कसमी उसका स्था अंसर उत्राखंड में बनाया गया है तो हमारी जुद होती है इनको पीपल को अवेर करने के इनके फाइदे के लिए अवेर करने के से बनाए गया है तो आपको ध्यानक ना है कि फॉर्स्ट मॉस्ट गार्डन कहां बनाया गया है बनाया गया है उत्रा खंड में अब कौन सी कंट्री है जिसने प्लेज लिया है कि कोई भी नए पेट्रोल डिजल गाड़ी को बैन कर दिया जाएगा 2030 तर उस कंट्री का नाम बत कर देंगे दोस्तों इसी साथ हमारा आज का सेशन से महपत होता है आशा करते हैं आपको हमारा कुश्चन अंसर अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो क्रिप्ट कर लाइक सीरों सब्स्राइब कर दिए और साथी इस पीटी का पीडिएफ आप हमारे टेलग्राम से डालोड कर सकते हैं जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो मिलते हैं थैंक्यू वेरे मच अधर दोस्तों स्वागत आपका एक्जाम मंतन में आज 24 तारिक और हमनों आज डिसकस करेंगा 24 नौंबर के इंपॉर्टन को सब्सक्राइब करेंगे इ अब आज का फोस्ट्रेटट एक्साइश किस कंट्री के साथ करती है थाईलेंड बगलादेश इंडोनीशिया उसका सब्सक्राइब इसका सब्सक्राइब अगर एक नाम बजाएंगे तो स्का मतलब ही होता है कोडिनेटेट पैट्रोल मतलब की आपास में कोडिनेट करते है प्रट्रोलिंग करते हैं प्रट्रोलिंग के कई सारे हमारी अड्वांटेजिस जो मुझे नेक्स स्लैड में डिस्कस करेंगे अब ये न्यूज में क्यों था न्यूज में अभी इसलिए है क्योंकि हमारा 30th edition हुआ है इंडिया थाइलेंड का कॉर्णेटर पेट्रोल का इसलि करने से हमें फाइदा यह होता है कि दो नवी के बीच में होता है उससे क्या होगा आपस में सामाज़ा से डवलब होती है और साथ में हम लोग कभी जरूत पढ़ने पर आपस में दो नवी अर्याम से काम कर सकती है और एक्साइज करने से फादा यह मिलता है कि जहां कर रहे है उस टाइम पे या उसके थोड़े दिन पहले और थोड़े बात तक अराम से हम लोग कोई भी इल्लीगल एक्टिविटीज को कर सकते हैं जैसे कि हमारा पाइरेसी हो गया हमारा इल्लीगल जो हमारा फिसिंग हो गया मेरिटाइम टेरिज्म हो गया जो मुंबई में टेरिस्ट गुष के आगे थे वह से उसको भी रोक सकते हैं इसलिए हम लोग एक साइस कंट्रियोंस कर चे रहते हैं ठीक है तो आगे बढ़ते हैं हमारा नेक्स्ट कुस्ट है यॉनाइटन नेशन पॉपलेशन अवार्ड से रिलिटर्ड है यह आपको बताना है कि बढ़िया काम करती है स्वेक्षाल है और जेंटर वालन को करने के लिए इसलिए उनको आवर्ड दिया गया है तो अब वह कर रही है तो उनका और नाम होगा तो उनका और नाम है रिन्यू को फुल फॉल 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 में हमारा रेस्पेक्ट एडूकेट नर्चर एंड इंडिया को मिला है और ने सली के अंदर देखते हैं इसके बारे में यह से फॉल है यह दो देती है तो किसले यह उणवार्ड देती है जो भी और नेशन यह फिर इंडिविड यह उस पर क्याम करतें उनका रवाद देती हैं है अब यह वाड चालु कब हुआ था दो यह व 1983 में आप देखेंगे कि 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 इंडेयन को यह ओर्प दाज को अभी तक जनंमें अमारी प्रधान मंतृ इंद्रागांधी अब हमारा नेक्स लेटर डली मुंगई इंडेस्ट्री इंडेस्ट्रीड आपको बताना है यह को फॉंडेट किसके द्वारा किया गया है तो अभी न्यूज में अभी इसलिए है क्योंकि राइस्थान गवर्मेंट जो है वो दो नए स्पेशल इंवेस्ट्मेंट डीजन बना रही है अपने राइस्थान के अंदर ताकि डेवलप्मेंट किया जा सके स्टेट के अंदर तो इसका सही आंसर है जापान इंटरनेशल कोपरेशन एजनसी यह काफी अच्छी और इंडिया में काफी इंफ्रास्ट्रेक्शर प्रोड प्रोग्राम के अंदर चल रहा है तो और कौन-कौन से प्रोड़ेक्श है तो दूसरा प्रोड़ेक्श हो गया हमारा अमरित्सर से लेकर करके कोलकत्ता इंडिया को ध्यान रखना है अब हम लोग देखेंगे थोड़ा डेली मुंबई इंडिस्ट्रिल कोरॉडर के बारा में तो सबसे पहली बात यह कौन-कौन से स्टेट से गुजरता है तो चालू होता है हमारा कहां से यह चालू होता हमारा मुंबई से मुंबई में कहां से दो जवाल लाल लहरू करते हुए हर्याना क्रोस करते हुए जाता है यह यूपी में कहां पेंड होता है तो यह दादरी में होता है अब जहां तक रही बात इसकी फिरेंस की यह हमारा जो 20-26 परसंट जो है यह जापान का जो जैबी आईसी है जापान बैंक आफ इंटरनेसल कोपरेशन यह 26 परसं हुआ है इंडिया में कि हमें अर्बनाइजेशन के साथ-साथ मैनिफेक्शिर्ण को भी प्रमोट कर रहे हैं यह जो हमारे लाइन बन रही है इसमें कई सारे हमारे स्पेसल जोन्स बनेंगे जहां पर इंडेस्प्रीज और टॉन्स को डवलप किया जा रहा है तो चलिए अगर आप नाम को ध्यान से रखें पढ़ेंगे ना तो आपको साफ समझ में आएगा कि इसके दौरा अभी स्क्या जा सकता है लॉस्ट कोविट जन्रेशन रिपोट मतलब जन्रेशन किसका लॉस हो सकता है बच्चों का हो सकता है तो बच्चों पे कौन ज्यादा काम करती ह उसलीस का आंसर है यूनिसेफ अब हम इस पर रिपोर्ट में डिसकस क्या किया इस रिपोर्ट में डिसकस उन्हों ने यह किया कि कोरोना के कारण बच्चों की जिंदी पे कितना इंपैक्ट पड़ा है इसी पर यह रिपोर्ट फोकस करती है और एक चीज आपको ध्यान रख करते हैं कि जो कासुट टेक्लोजी है यह काफी अभी नीऊज में बना हुआ है आपको बताना है यह किसे से रिटेड है जो कि कि उन्हें पांच टेक्नलोजी को रिकमेंड किया है जो हम लोग अपने घर में यूज कर सकते हैं तो इन्होंने क्यों रिकमेंड किया है असल में क्या है गौवर्मेंट का टार्गेट है कि हमें 2024 तक सभी रूलर हाउसोल्ड में टैप का पानी पहुंचाना है इसलिए कई तर सब्सक्राइब करेंगे उसमें ट्रीटमेंट करेंगे और फिर उसको यूज कर सकते हैं इसलिए हम लोग को ध्यान लगना है जो कासू टेकलोजी हमारी लाउस्ट टेकलोजी है उसका नाम है एफ बीट आप डिटबल से इसके वाहरे में आराम से पड़ सकते हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं हमारा नेक्स्ट कुशन लिटेड है ओल इंडिया प्रिसाइडिंग आफिसर कॉन्फरेंस यह कहां पे होने वाला कि स्टेट में होन और हमारा 80th कॉन्फरेंस और इंडिया प्रेसाइडिंग ऑफिसर्स का 80 यह कॉन्फरेंस है तो यह हमारे प्रेसिडेंट रामनात को विंथ है इसको इनौगरेट करेंगे अब इसका थीम क्या है इसका थीम है हमारा हार्मोनियस इसका थीम है अब इस पे जो में फोकस डिसकस और डिसकस यह किया जाएगा कि हमारे पार्लेमन के जो प्रोसीडिंग है वो अराम से कैसे काम कर सेके और इसको प्रोड़क्टिव कैसे और बनाया जा सके चलिए आगे बढ़ते हैं इंडिया में इंटरनेशन चरी ब्लॉसम फे काफी अच्छा लाया कि ऐसा भी कोई फेस्टिवल इंडिया में होता है चैरी ब्लॉसम फेस्टिवल सबको लगता हो गए यह तो भाई यूरोपें कंट्री में ही होता है लेकिन ऐसा नहीं है हमारे इंडिया में भी होता है और और वहां पे आप ट्रेवल भी करके देख सक यह आपको देखके कर लेया कि यूरोप आ गया है और चेरी का जो ब्लॉसम इसको दूसरी नाम क्या बोलते हैं पदम भी बोला जाता है पदम कष्ट्रा और हिंदू रिती रिवास के हिसाब से उत्राखंड और हिमांचर प्रदेश में इस फूल को काफी महत्तु दिया गया ह है और आपको यह बात का ध्यान रखना है स्विलोंग के अंदर यह हमारा इंडिया का एक मात्र चरी ब्लॉसम फेस्टिवल होता है जो काफी इंपोर्टन्ट है आपके अगर आपको घूमने का अमन करें तब भी आप जा सकते हैं और आपके एक्जाम के लिए इंपोर्टन है उससे रिलेटर है उसका सही आंसर है सही आंसर है डी लाइव ट्रेस्टिंग अफ न्यू प्रडॉक्स और सर्विसेज इने कंट्रोल रिगुलेटरी एंवार्मेंट थो देखते हैं अभी क्या हुआ कैसा हमारी फिंटेक कंपनीज है ठीक है वो हमां अपने प्रोडुक् में चेक करती है तो जैसे कि आप लोग एक्जाम में मौक टैस्ट देते हैं तो कोई भी कंपनी अपना प्रोडुक्त करने से पहले उस वो रिगुलेटर एंवार्मेंट में टेस्ट करती है क्या है क्या उसमें चेंज किया जा सकता है और बढ़िया कैसे कर सकते हैं इसलिए यह उससे लिंग होता है तो आपको ध्यान में रखना है रिगुलेटरी जो सैंड़ोक्स है यह हमारा एक रिगुलेटर एंवार्मेंट है इसमें कि कोई वी फिंटेक कंपनी अपने प्रोड़क्स और सर्विसेश को लिम्टेड और एंवार्मेंट में टेस्ट करती है तो उसमें तीन नेवी पार्टiny बेट करती है एक कि इन नेवी दूसरे के सिंगापूर की और तीसरे होगी हमारी थाए निवी अब यह होस्ट कि दौरा किया गया था यह हमारा किया गया تھा शिंगापूर में के दौरा आइक हो nou पिर छलन ना तर कि अन्दमान टैट하다 कि हैं मारा next cultural Simpex series related यह Indian Navy कोंसा नभी मिल करती है जो सही आंसर है इपिणिन नेभी और सिंगापूर नेभी मिल करके सिरीज अचर्ड करती है आपको से शितमेक्स और सिंबेक्स में कन्फ्यूज नहीं होना यह हमारा जो bilateral maritime exercise है यह हमारा 23 नॉवंबर से चल रहा है यह हमारा अंडमांसी में भी हो रहा है और यह हमारा एनुल exercise 1994 से चल रहा है इसका फाइदा क्या होगा जैसे हम लोग corporate exercise था उजी तरह की से हमें करते हैं जिसे हम लोग आपस में कई सरची सीखने को मिलता है आगे बढ़ते हैं हमारा आज का लस्ट लास्ट कोश्चन है आपको बताना है वर्ल की जो फॉर्स सेंट्रल बैंक है इसके वन मिलियन फॉल्लोवर्स हो गया है ट्यूटर पे उसका सही आंसर है इंडिया इंडिया के आर्वियाई जो सेंट्रल बैंक है उसके अभी ट्यूटर पे वन लाग फॉल्लोवर्स हो गई है और कोवी कंट्री का यह फॉर्स्ट सेंट्रल बैंक है जिसके वन मिलियन सब्सक्राइबर हो गये हैं कि दोस्तों इसके साथ हमारा कोश्चेन आंसर के सेसं समापत होता है आशा करते हैं आपको हमारा कुश्चेन आंसर अच्छा लगा होगा तो कृप्या करने लाइक सेरों सब्सक्राइब पढ़ना ना बौलें इसके विडियो का अंतक देखिए तो चले शुरू करतें हैं हमारा आज का फर्स्ट कुर्शन है फाइव आईज एलाइन से रिलिटेड है आपको बताना है इसके मेंबर कंट्रीज कौन कौन से हैं उसका सही आंसर है इसका सही आंसर है ऑस्टेलिया न्यूजलेंड यूज से कनेडा और यूके तो अभी न्यूज में क्यों था अभी उसी को प्रोडेस्ट करते हुए चाने ने बोला है फाइव आईज एलाइन्स को वह अंदा कर देगा ठीक है तो यह अभी इसलिए न्यूज में था अब तो इसके मेंबर कंट्रीज कौन कौन से हैं आप जैसे मैप में देखिए कनेडा हो गया यूएस से हो गया यूके हो नुजेलेंड हो गया और हमारा ऊस्टेलिया हो गया अब यह अग्रिमेंट किसके बना था हुक यूएस से एंग्रिमेंट के तख़त यह बना था यह चालू कब हुआ था ह्ये हमारा झान्स ये सबॉत ह्या आण Dharma उता है तो आपको बताना है किसी से लेटेड़ है क्यों का सही आंसर है वरुनास्त्र हमारा जो है टॉर्पीडो है जो कि हम लोग सब्मरीन में इस्तमाल करेंगे तो अभी क्या हुआ कि दुबारा इसकी न्यूज में इसलिए है क्योंकि इसकी फॉर्स प्रोड़क्शन यूनिट जो हमारा वरुनास्त की चालू हो गई है तो वरुनास्त का नाम किस पर रखा गया है इसका नाम रखा गया हमारे हिंदू गौड ऑफ ओसंस पे वरुन के नाम पर वरुनास्त का नाम रखा गया है और यह हमारी जो एलेक्ट्रिकली प्रोपेल्ड है ठोड़ देखते हैं इ यही जो company है वो हमारी QR Sam को भी production कर रही है साथ ही हमारी Astra जो beyond visual ring missile है जो कि हम लोग 30 MKI में यूज कर रहे हैं और हम लोग test कर रहे हैं अभी तेजस पर तो उसको भी यही जो production कर रही है तो आपको ध्यान दकना है है भार्वnity NYlusion को भी कर रही हैscreen को भी कर रही है और अस्त्रा वॉजसलन को हुरो नाक सका हमारा रेंज कितना है इसका रेंज रहा 40 किलियोटर्स कितने कर सकती है तो फॉर हुट हम कर सकती है हुष हमारे कम पाणी में भी और डीप पानी में भी ये प्ता सकति है अब हमारा Mount Vesuvius अभी न्यूज में है तो आपको बताना है यह कौन सी कंट्री में लोकिटेड है उसका सही आंसर इटली में यह लोकिटेड है तो अभी न्यूज में क्यों होता अभी हुआ क्या है यहां पे जो कुछ हुमेन की अफसेश मिले हैं जो की वॉल्काइनिक एरप्शन के कारण उनकी मौत हो गए थी तो इसलिए यह न्यूज में है तो थोड़ा देखते हैं इसके बार में मांट वैशिवीज जो है यह हमारा यूोका माँत को एक एक और में फेल्ड व करने कौन सा है तो है मांट वैशिवीज हे यूरूप के अंदर और यह हमारा ला सरंट कर रपोग्त रहा था जब की व्रड़ चल रहा था उस है यह इरप्ट हुआ था और यह मैप पे जो है दे रखा है लोकेशन जो इंपोर्टन डेंजरस वोल्कानोर्स है पूरे वर्ल्ड के तो इसका थोड़ा सा अपको मैप ध्यान रखिएगा जैसे कि यल्लो स्टोन के अलड़ा है यह यूसे के अंदर है ठीक है आगे बढ़ते ह है अब हमारा एक उमंग एप है दुवारा फिर से यह न्यूज में काफी आ रहा है तो आपको बताना यह कौन से मिनिस्ट्री के दौरा डेलॉप किया गया है तो इसका सही आंजर है Ministry of Electronics and IT तो अभी न्यूज में क्यों आया था तो न्यूज में अभी इसलिए आया क्योंकि इसके तीन साल पूरे हो गये हैं तीन साल पूरे होने के कारण हमारा जो मिनिस्टर है उन्होंने क्या कि उमंग इंटरनेशनल को लांच किया है तो अब देखने उमंग का फुल सर्विशेज के उपर मौजूद है उसी तरह के से यहां पर 27 स्टेट्स के 101 डिपार्टमेंट के 487 सर्विशेज इसी अप पे मौजूद है तो मतलब आप एक ही एप पर गौर्र्मेंट के सारी सर्विशेज को अवेल कर सकते हैं यह हमारा मल्टी लिंग्वल है मल्टी बसक्ति के नाम में ही लग रहा है इन्टर लगा इसलिए तो कौन-कौन सी लिमिड्डेट के लिए भी चालू किया और ही तो तो यह लिमिटेड कंट्रीज के नाम है UK, USA, Canada, Australia, UAE and others इसके के लिए चालू किस लेके आ गया है यह हमारे जो स्टूडिस बाहर पढ़ने जाते हैं या फिर हमारे नरी जो बाहर काम कर रहे है या फिर टूरिस जो बाहर में है वो इंडेन टूरिस जो है उनको कोई भी सर्वि से फाइदा यह होगा कि हमारे इंडेन कल्चर है वो भी प्रमोट किया जाएगा इस एप के थुरू तो चलिए आगे बढ़ते हैं अब हमारे कैट्चल आलेंड है यह न्यूज में है आपको बताना यह कहां पर लोकिटेड है इसका सही आंसर है यह कैट्चल आलेंड जो है हमारे कैट्चल आलेंड की तरफ तो हमारे कोशगार्ट ने उसको वहां से दूर किया इसलिए दुवारा यह निउज में है तो आपको ध्यान रखना है कि हमारे कैट्चल आलेंड जो है नीकोबार आलेंड का पार्ट है अभी किस कंट्री ने लूनर मिसल को लॉंच किया है है जो कि हमारे पिछले चार दसक में फॉर्स्ट होगी वहां से मून से सैंपल लाने के लिए चंदरायन फाइव चांगे फाइव अपोलो फाइव यह लूना फाइव चांगे फाइव चांगे फाइव में लूनर मिसल है यह चाइना के दौरा लॉंच किया गया है और नाम था लॉंग मार्च फाइव रॉकेट का इस्तमाल हुआ है यह कहां से भीजा गया तो वैं चैंग स्पेस लॉंच संटर से इसको भीजा गया है तो अब यहां मून के किस एरिया में हमारा लैंड करेगा उसका एरिया का रूंके रिजन यह आपको सारी चीज़ें को ध् रखा गया है तो अब उससे हम लोग को रॉक लाके फाइदा क्या होगा तो में लोग कुछ भी समान लेकर रहेंगे रॉक्स लेकर आएंगे उससे हम लोग को आहरत का इविलिशन और साथ में हमारा मून का इविलिशन भी स्टड़ी कर सकते हैं तो चैना का फर्स कंट्री ह करने वाला कौन था तुमारा फर्स कंट्री करने वाला था यूएस से उसका मिसन का क्या नाम था अपोलो लेवन मिसन था जिसके तहट वह रॉक्स फुल सैंपल लेकिया थे मून से अब हम देखेंगे कि अभी न्यूस में अगर आपने न्यूस सुन रहे होंगे या टीवी देख रहे होंगे पढ़ लेमा तो एक सैकलोन निवार आ रहा है फिर से आपको बताना है यह कौन से स्टेट को हिट करने वाला है और इसके लिए कई सारे जोडशोरों से काम चलना है लोगों को बचाने के लिए तो यह हमारा बेया ओफ बंगाल रिजन में इस साल एक और सूपर सैकलोन आया था जिसका नाम था एमफैन नाम से एक सैकलोन इस साल पहले आ चुका है अभी गंगाल रिजन में अब मिलें एक आरिया फॉर्मुला फिर से देख रहे है न्यूज में है तो आपको बताना है यह कौन सी ओर्गनाइजिशन का जो हमारे इन्फॉर्मल एरिज्मेंट है डिसकसन का नाटो डबल मिन्स्टर फिर उपक् mall कर रहा है तो इसलिए बोला है हमारे फॉर्म में से का अफगानिस्टान के लिए कि वहां पर помог क्या करना हुआ अफगानिस्तान हम अर्या आडिया फ्रमुला फोर्मुला फ्रमुला है हमारा चाहल किया रहा है तो इसमें होता गया है इसमें होता है कि हम लोग informal discussion करते हैं कोई भी हमारा जो इंटरनेशनल लेवल पर पीस सेक्यूर्टी इसको करते हैं जब भी हम लोग कोई भी चीज इनफॉर्मल में डिसकस करते हैं तो हो सकता है उसका सॉलूचन हमें आराम से मिल जाए क्योंकि आदमी इसलिए आपको इस बात का ध्यानक ना है आरिया फॉर्मॉला हमारा किसे से लिटेट है इसमें हम लोग जो इंपॉर्टेंट वर्ल्ड इसूस हैं जैसे की पीस और सेक्यूर्टी टॉक्स को डिसकस करते हैं अब हमारा नेक्स कुछन है कॉपर निकस सेंटेनल 6 माइकल फ्र वेंडनबर्ग एरफोर्स बेस कैलिफोर्णिया में एक जगह है वहां से लॉंच किया गा तो इसमें कौन सा इस्तमाल हो तो रॉकेट रॉकेट हो इस्तमाल हो था स्पेसेक्स फालकन 9 यह वही स्पेसेक्स है जो काफी जारा काम कर रही है जिसने की लूप सिस्टम बना से इस्तमाइब सूझ करेब करेंगा है तो अलडि हमारे जो सी लेवल मेज़्स एक उसी का पांट है जैसे कि पहले भी हमारे मिसन और सेटलाइट रॉंच हो चुकिये हैं तोपेक्स हो गया, जैसन वन हो गया, उसी का यह पार्ट होगा, और हमारा जो है, इसको मिसन का नाम क्या दिया गया है, इस मिसन का नाम दिया गया है, जैसन कंटिनुटी ओफ सर्विस मिसन इसका नाम दिया गया है, तो हमें ओसन का हाइट मिज़र करके फाधा क्या मिलेगा, उससे क्या होगा हम लोग यह मिज़र कर सकेंगे कि क्या हमारे climate change कितने speed से बाढ़ ला है और हमारे cloud के formation कहां पे जादा हो रहे हैं इसलिए इसको study में इस्तिमाल किया जाएगा यह हमारा Sentinel-6 जो है हमारा mission है यह किसके दोरा डवर किया गया है यह हमारा यह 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 लोग मिल करके हमारे यह space mission को भीजा गया है यह हमारा नेक्स कोश्चन है विवाद से विश्वाद स्कीम आपको बताने यह किसी से रिलेटेड है उसका सही आंसर है यह हमारा direct tax dispute resolution से रिलेटेड है तो अभी यह news में क्यों था तो अभी क्या हुआ है कि government ने अभी notify किया है extension of payment deadline हमारा direct tax dispute को कम करने के लिए इसका date को बढ़ा दिया है तो इससे हमारा जो क्या होगा income tax में जो हमारा litigation है उसको कम किया जा सकतेगा और साथ हमारा government को revenue जाता आएगी और लोग को दिमाग को सांती भी मिलेगा टो टैक्सपेर सो वह थोड़ा सांत रहेंगे चलो date बढ़ गया आराम से इस पर काम करेंगे हमारा आज का जो last question है वह रिल्टेट है international day for the elimination of violence against women यह कब मनाये जाता है तो इसका सई answer है कि अग्टीस नौंबर को यह मनाये जाता है जो कि आज का ही दिन है ठीक है इसका theme क्या है इसका theme है fund and respond prevent and collect हमने कुछ और भी dates याद किया था उस बैसे कि हमारे 14 को हो गया चिलैन्स दे हो गया 14 को diabetes होगया 16 कोमारा प्रस दे हो गया ठीक है 21 तारी को मारा फिच्ष्ष्षट हमने याद कि ही था 21 ते यह मैंने टौलेट डे भी वहता है इसी तरह किसे आपको साचनेटीटरी याद रखे हैं तो दोस्तों मैं के साथ हमारा आज सolieन्सींस मॊपत तो स्वागत आपका एक्जाम मंतर में आज है 26 तारिक और हम भी आज करेंगे 26 नौवंबर के इंपॉर्टेंट कॉस्टियूस करेंगी इस वीडियो को आप अंतक देखिए तो चलिए सुरू करते हैं हमारा आज का फरस्ट लेटर है आपको पताना है किस दिन सल्लिग किया जाता है प्लाइक कि हमारा जो लॉर्ल का लॉंगेस्ट रिटन कॉंस्यूसन और जिसमें कि अभी 22 पार्ट है 448 आर्टिकल्स हैं 12 स्केडूल्स हैं और इसमें अभी तक 115 हो चुके हैं तो उसका सही आंसर है 20 नौंबर वो आज ही का दिन है जिस दिन Constitution Day को celebrate किया आता है तो आज ही के दिन celebrate क्यों किया आता है कि हमारा इसी आज ही के दिन 1949 में formally adopt किया गया था इसलिए से आज हम लोग Constitution Day celebrate करते हैं तो इसका में कब आया था यह हमारा इफक्ट में आया था 26 जनुवरी 1950 को एफक्ट में आया था कि प्रोड़ा कॉंस्यूशन के कुछ फैक्ट के बारे में देखते हैं हमारा जो दूर्ड़ कोंस्यूशन है इस पर जो आज हेंड रिटन है और लिखा गया हमारा प्रें बहारी नारायन राजादा के दौरह लिखा गया है वह इटालिक मीटिंग थी हमारे 9 दिसंबर 1946 के हुई थी और यह करीब 2 साल 11 मैने 18 दिन चली थी और इसमें जो फाइनल ड्राफ तक पहुचने के ने करीब 2000 इसमें करना पड़ा था और हमारे जो इसमें इंग्लिस वर्जन में जो है 11 117 369 वर्ट इसमें है तो तली आगे बढ़ते हैं हमारा डात का सेकंड कोस्टन है अभी हाली में किसी कंट्री ने एक मेंडिटरी कोटा लगा दिया है वुमें को वुमें को लगा दिया सीनर मेंजमेंट के पोजूशन पर आपको बताना है कि कौन सी कंट्री है तो पता ही होगा का किमिटी कौन होते हैं पीम होम मिनिस्टर डिफेंस मिनिस्टर तो हमारा ज्यास जो कमिटी होता क्या है अब ये कोई भी इसे करने ऑसके बनाई जाती है तो यह इसका वो जो हैड किया जाता है हमारे Union cabinet secretary दोरह है किया जाता है अभी हमारे cabinet secretary को न है तो हमारे cabinet secretary है राजीव गौबा जो हमारे जो अभी हुआ क्या है कि हमारे जो साइकलोन निवार आया है तो इसी को हैड करते हुए उन्हें सिच्वेशन का जाजा लिया है अब हम थोड़ा cabinet secretary के बारे में देखते हैं यह जो पोस्ट होता है यह senior most highest officer इसको हैड करते हैं यह हमारे administrative हैड होते हैं cabinet secretary होते हैं cabinet secretary को held करते हैं और इनका main काम क्या होता है कि हमारे smooth transition होना चाहिए सभी ministry और departments के bridge में तो एक तरह से यह हमारे bridge करते हैं गैप को bureaucracy और हमारे political class में तो मारे first cabinet secretary को थे तो मारे first cabinet secretary थे हमारे नर पले थे 1950 में यह जो बने थे यह हमारे जो है ex officer chairman भी होते है civil services board के इस बात को ध्यान अकना है कि हमारे cabinet secretary जो है civil services board के head करते हैं और इनकी जो tenure होती है वह दो साल के लिए fix होती है यह यह दो साल से बढ़ा सकते हैं हाँ बिलकुल बढ़ा सकते हैं government ने चेंट करके लाया था कि इसको दो साल से उपर बढ़ाया जा सकता है लेकिन यह maximum जो अक्सीड होता है वह चार साल से ज़्यादा नहीं होता है तो चलिए आगे बढ़ते है अभी हाली में government ने 43 apps को बै अब हमारा जो कौन से मिनिस्ट्री ने इसको बैन किया था तो इसको हमारी ministry of electronics and information technology दोरा यह बैक कि बैन किया गा था हमारा next question अभी हाली में किस country ने negative yields bond को offer किया है इसका सही आंसर है चाइना ने इसको offer किया है अभी हाली में चाइना ने क्या किया है कि ने इसके डिमांड तब भी बहुत ज्यादा है अब डिमांड क्यों है ज्यादा क्योंकि हमारे जो European countries है और वो लोग सभी अभी जिम्हें की जीडिप उनकी निगेटिव चल रही है इंडिया के जीडिप ग्रोथ निगेटिव ही थी थार्ड कॉर्टर में लेकिन हमारे चा पैसा पार्कट से उठाती है लेकिन इसमें क्या होता है कि government को ना कम पैसा देगी आपको bond को रखने के लिए तो एक दर से यह हुआ हम कि हम गृष्ट को मैसे रखने के लिए इंट्रेविवें झाल bets जमा करेंगे में तो पहर कम भरें ब्रहें आपको कम ही मिलेगा सो से कम ही मिलेगा यह तो लेकिन यह अभी क्यों चैनल करें चारण यह है कि अभी जो कारोना के टाइम में स्ट्रेस्स हो है आ ऐकाफु है on schne stability है तुच工 से हैं अपने लोग देखते हैं कि साथो में लोकेटड़ी को याद करना जैसे कि साथू डैम कहां पे है तो यह हमारा लोकेटट है अफगानिस्तान में और यह कौन से रिवर पे लोकेटट है यह मैदान रिवर पे है जो ट्रिब्यूटी है हमारी काबुल रिवर की और इंडिया एक डैम पे पहले ही काम कर चुका है अफगानिस्तान के अंदर इसक तो बताने किस मिनिश्र ने इसको चालू किया है उसका साही आंसर है okay administrative osób to service and justitie सब्सक्रीद जर्लों यह चालू किया गया तो यह घरीमा ग्रह है क्या एक घरीमा ग्रह एक चल्टर हेज ऴृट 12pes के लिए चालू किया गया है थोड航कhtu इसके बारे में बरीमा ग्रह जो है हमारे जो ट्रांजेंडर पीपल होते हैं उनको बेसिक फैसिलिटीज देने के लिए जिसे कि खाना पीना बारे मन्ट्री ने इनिसेटीव को इनौगरेट किया था अब इसका फुल फुल फॉर्म क्या है री इन्वेस्ट का री इन्वेस्ट का फुल हो में रिनीवेबल एनर्जी इन्वेस्ट्मेंट मीटिंग एंड एक्सपो यह हमारा आज ही के दिन मतलब की 26 नॉब्बर को ही चालू किया गया है यह तीन दिन का समिट है अपनी इंडिया की goingड को परटेसल चाल को दिखाना है साती इन्वेस्टमेंट को भी एक्ट्रैट करना है साथ हमें पैसा आ सके इन्वेस्टमेंट का जरुट पड़ेılीब और से बतफो के जो कैपेसिटी है और धाई गुना बढ़ा लिया है जो काफी अच्छी बात है यह तीन दिन का कॉंफरेंस है जिसमें कि हम लोग जो है मैं फैक्ट्रेट्वर्पर्स इन्वेस्टर्स और निवेटर्स सबको एक प्लेटफॉर्म पर ला करके डिसकस करते हैं अब कुछ इस यह अभी न्यूज में है इसे किसी से रिलिटर्ड है इसका सही आंसर है सहाकार प्रग जो है यह हमें ट्रेनिंग प्रोवाइड करेगा कॉपरेटिव सोसाइटीज को रूलर एडियाज में यह हमारे जो अगरिकल्चर मिनिस्टर है उनके दौरा यह अभी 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 इसक का एक इनिसेटीव है अब NCDC क्या है जो कि ट्रेनिंग प्रोवाइड करेगा हमारे प्रेमरी कोपरेटिव सोसाइटीज को रूलर एडियाज में अब क्या होगा इसके थोड़ा सब्सक्राइब में देखते हैं साकारप्रदे जो है यह तरह से सीरीज आफ इनिसेटीव ट्रेंडिक करेंगा NCDC के तहट तो इससे क्या होगा कि हमारे जो फार्मार्स हैं उनको ट्रेनिंग मिलेका निक्रिए पास है को किसी ने किसी और पैसे के लिए एंड करेंगे तो उससे हमारा ध्रेटह पासी सिर्ग होगा तो आपको इस कि हमाराज का लास्ट कोश्चन है अभी हाली में किस ट्रेगर रिजर्ब ने इंटरनेशनल ओवार्ड टी एकस टू को जीता है तो सब्सक्राइब तो जीता है थोड़ा देखते इसके बारे में जो ट्रेगर एक जो एक जो एवार्ड है यह ग्लोबल एवार्ड है जो की 2010 में अधा में तरीशनल किया था इसमें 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 पॉपलेशन को पर्फिटीश कर लिया है तो इसलिए इसको अवड दिया गया है पिलिविर टाइगरी को बना था विए तहां से साथ हमारा कुंपर को पुर्व मिलते हैं और सब्सक्राइब करेंगे अगर आपको मारे वीडियो पसंद आता है तो क्रिपया करके लाइक शेयर सब्क्राइब करना ना भूले तो चलिए शुरू करते हैं कि हमारा आज का फॉर्स कोशन काफी इंट्रेस्टिंग है आपको बताना है यह हैंड फॉटबॉल से रिलेटेड है तो आपको लग रहा हो कि हैंड फॉटबॉल से रिलेटेड हो कैसे सकता है तो हुआ था कि 1986 के वर्ल्ल कप में एक मैस के दुरान हमारे जो फूटबॉलर है इनके हाथ से लग करके गोल वो गया था जैसा कि आप लोग फोटो में देख सकते हैं हमारे नेक्स्स वीडिए गोस्त नहीं किया गया तो इसलिए बात में इंटर्वी में पूछा गया उनसे यह गोल क्या था उन्ने बोला थिए हैंड औफ गॉड के दौरा गोल किया था तब ही से यह गोल को Hand of God के नाम से famous हो गया. यह जो footballer है हमारे काफी famous footballer है, क्योंकि इन्हें इस बात से समझ सकते हैं कि 20th century का FIFA player of the 20th century award है, इनको दिया गया था पेले के साथ में joint में. तो इसलिए काफी important है हमारे exam के लिए, और साथ में थोड़ा डिटेल देखते हैं इनके बारे में. यह जो मारे Diego Maradona है, यह अर्जंटीना के रहने वाले हैं. इनका जो nickname है, यह इनको nickname बोल गाता है, L.P.B. De Oro के नाम से भी यह famous हैं. और यह 1986 के World Cup में यह उन्हें नो गोल्डन बॉल भी जीता था. और साथ में इनका जो दूसरा गोल किया गया था, उसी match के दुरान, तो उसको goal of the century भी select किया गया था, FIFA.com में 2002 में. तो ठीक है, आपको ध्यान रखना है, Diego Maradona कौन थे, यह हमारे footballer थे, यह कहां के रहने वाले हैं, यह Argentina के रहने वाले हैं. आप यहां पर देखिएगा, यह जो goal किया गया है, इनके हाथ से किया गया है. तो आप इस बात को ध्यान रूमें रखिएगा, कि हमारे Diego Maradona कौन थे, यह हमारे Argentina footballer थे. अब हमारे लोग देखेंगे, यह MQ-9B, यह term आतकल काफी news में आ रहा है. यह है क्या चीज? उसका सही आंसर है, यह एक ड्रोन है. अगर आप news देख रहे होंगे, तो आपको पता होगा, कि इंडिया ने इस काटेगर के ड्रोन लीज किया है. तो और देखते इसके बारे में. MQ-9B Sea Garden जो द्रोन है, इंडिया ने एक साल के लिए लिज लिए है USA से. तो अब इस द्रोन में खासियत क्या है? इस द्रोन की खासियत क्या है? कि यह 40,000 फिट पर भी अराम से सर्वलेंस कर सकता है. साथ ही 40 गंटे तक बिना रुके हुए अराम से सर्वलेंस का काम कर सकता है. और अच्छी बात यह है कि हमारे एंटी सब्मरीन वार्फेर में भी इस्तमाल कर सकते हैं और हमारे एंटी सर्फिस में भी इस्तमाल कर सकते हैं. तो आपको ध्यान रकना है कि इंडियन नेवी ने इसको एमर्जेंसी प्रोक्यूर्मेंट के तार लीज पे यूए से से लिया है. तो इसका नाम क्या है? MQ-9B Sea Guardian. हमारा आज का थर्ड कुस्य लेटेड है, एक बैटल ऑफ बिलाउंगिंग से एक बुक है, यह किसके दोरा लिखी गई है? इसका सही आंसर है, यह लिखी गई है, ससी थरूर के द्वारा आपको ध्यान रखना है कि इसके रैटर कौन है? एक बैटल बिलाउंगिंग ससी इसका सही आंसर है, नौर्थ इस्ट इंडिया, बुरू ट्राइब जो है, काफी इनकी अगेंस प्रडेस चलना अभी तुरुपुरा के अंदर, तो इसलिए यह हमारे न्यूज में बने हुए है, तो आदेखते हैं इसके बारे में, बुरू ट्राइब जो है, मेली यह रहन हैं, इनको सटल्मेंट किया जाएगा तुरुपुरा के अंदर, तुरुपुरा का मैप में देखे यह रहा, तुरुपुरा कैपिटल हुआ अगरतला, लेकिन वहां के जो लोकल्स हैं, बंगाली हो गया है, और मीजो हो गये, वह प्रडेस्ट कर रहे हैं, कि इनको यहां प अभी जो है, एक लोक विरासत अभी आप न्यूज में देख रहे होंगे, तो यह है क्या चीज? लोक विरासत एक हमारी फेस्टिवल है, फिल्म्स पे, जो है, फोर्क आर्ट और पेंटिंग्स पे, यह किसके दोरा किया जा रहा है, यह हमारा फिल्म डिविजन के दोरा किय सकति किया जा रहा है, इसमें जो हमारे जो एक्सक्लूजिव जो हमारे डॉक्यमेन्टरी फिल्म्स है, फोर्क आर्ट पे- और पेंटिंग्स पे ुनको जो है, फिल्म्स डिवीजन के वेबसाइट पे यूटूब यूटूब पे उनका नाम है ये लेख सकते हैं यह इनका नाम है ग्रेग बार्क लेड आप नॉट्र एप एक चीज्ज़ इंटरनेशनल क्रिकेट कॉंसल ये वर्ल जो क्रिकेट होता है ना पूरे वर्ल में उसकी गवर्णिंग बॉड़ी है थोड़ा ICC के बारे में देखते हैं कि ICC बना कप था ICC हमारा बना था 1909 में तीन कंट्री के दोवारा औस्टेलिया इंग्लैंड और सौथ अफरिका में इसके जो करेंट नाम है यह उसको मिला था 1989 में अब हम लोग देखेंगे पर आएक आए करती क्या है आएक जो हमारे यहतने वर्ल्ड अब है जैसे कि क्रिकेट ओल्लक अब हो गया वुमन्स क्रिकट वर्लक और 1250 व्रॉल कप हो गया और और 19 Cricket World Cup हो गया इस सभी को औरनाइज करती है यह हमारे जो कोई भी बाइलेटरल सीरीज होता है न उसका कोई कंट्रोल नहीं है ठीक है आपको ध्यान लगना है कि इसमें बाइलेटरल सीरीज में इसका कोई भी कंट्रोल नहीं होता है यह हमारा जो है और साथ में है दूबाई में दूबाई UAE में इसकी हेड़कॉर्टर है तो चलिए आगे बढ़ते हैं अभी हाली में किसी कंट्री ने क्या क्या है एक लॉप पास किया है जिसके तहत सैंट्री पैट्स और टैंपूंस फ्री ऑफ कॉस्ट दिये जाएंगे जरूत मंदों को तो उसका कं सेंट्री पैट्ट पोटी में दिया जार्क इसे क्या होगा हमें स्टिगम को खतम करना है साथ जेंडरी से उचों करना है साथ ही जो होम लेस से लिए जो ли deficit को जूरोद ये उनको यह अन्ण से विए आगे बढ़ते है हमारे next question related है भूटान से related है आपको बताना भूटान के साथ कौन सी स्टेट्स हमारी neighboring states नहीं है उसका सही answer है बिहार तो अब यह न्यूज में क्यों था अभी न्यूज में इसलिए है क्योंकि भूटान के अंदर भी न्यूज में आया था कि चाइना ने एक village को establish किया है इसलि यह काफी controversy क्रेट हो गया था अब हम लोग देखेंगे थोड़ा कौन को से स्टेट उसके neighboring states है भूटान के तो भूटान के neighboring states हमारे अरुनाचल प्रदेश है इस्ट में सिक्किम हमारा वेस्ट में और हमारा असम और वेस्ट बंगॉल है साउथ में तो आपको इस बात का ध् अब भूटान के करन्सी क्या हुई वुटान की करन्सी वुटान नगल ट्रम हुई और भूटान क्या आपको पता है कि भूटान हमारा जो वर्ल्ड में एक मातर कंट्री है फर्स कंट्री है जिसमें की Constitutional obligation है एंवार्मेंट को प्रडट करने के लिए और साथी यहां पर स्मोकिंग को बैन करने वाला फर्स कंट्री है और साथी न्यूज में भी क्यों था कि भूटान की अभी जो क्वीन मदर है ग्यालों सैंगे चोड़न वंग्चुक इनको भी दिया गया है यूनाइटेड नेशन पॉपलेशन अवार्ट इंडिविजवल काटेगरी फॉर 2020 आपको ध्यान रखना है इनका नाम ग्यालों सैंगे को नाम ध्यान में रखना इनकी एंजव का नाम किया था एंजव को नाम था है रिनीव उसका फुल फॉर्म क्या है रेस्पेक्ट एडुकेट नर्चर एंड एमपावर हुमें तो चलिए आगे बढ़ते हैं अभी जो है अगा आपने कल का वीडियो देखा वागा तो आप इस को स्कुल कर सकते हैं कि इसका सब्सक्राइब क्या हुआ है कि वह ने एक साथ ही लॉंज किया था गरीमागरा और नैसल पोर्टल फोर ट्रांजंडर परसेंस तो गरीमागरा के बारे में हमने कर्ड और अल्री इसक्स क लिया था तो हम लोग देखेंगा nasal portal for transgender persons तो इसके तहत किया गया है कि अब कर दो है उनको certificate चाहिए होगा चाहिए होगा है hilft ज़ो atures औहुद आप ज़्षेंट आप mis चाहिए होगा आई-काट के लिए आप उनको ऑनलेन अप्लाइग कर सकते हैं और उनको कहीं जाने की जरूत नहीं है तो इससे क्या होगा उनको अराम मिलेगा वो कहीं बैठे भी अराम से उसको बनवा सकते हैं तो आपको ध्यान रखना है किस मिनिस्ट्री के दरब चालू किय अब आज का लास्ट कोशन है मास्क बैंक जो है किस कहां पर क्विस्ट्रीट में चालू किया गया है तो इसका डेली में मास्क चालू किया गया है इसमें होगा क्या इसमें भी जो भी जिनके पास मास्क नहीं है उनको फ्री में मास्क दिया जाएगा और जिस लोग को मास्क अराम से free of cost ले सकते हैं क्योंकि डेली में अभी क्या किया गया गया तो 2000 का penalty लगा दिया गया अगर आप मास्क नहीं पढ़ेंगे तो अगर लेकिन जिनके पास पैसे नहीं है वो कहां से लाएंगे पैसे मास्क के लिए इसलिए उनको free of मास्क दिया गया तो दोस्तों इसी कसाथ हमारा कुश्चन अंसर के से से समापत होता है आसा करते हैं आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगा तो इसलिए लाइक सेरो सब्सक्राइब करना ना बोलें तो चले फिर कल मिलते हैं थैंक्यू वेडियो दोस्तों आज है 28 तारीक औ मैंसे ड़ी तो आज का सब्सक्राइब कर ले और आज का फॉस्त को सन काफीच वेडियो ऑन से फिनो मेन होगा मुंबई के रहने वाले हैं तो आधी या करके यह आप देख करके आईये हो क्या रहा है कि जब हमारी जो वेव्स हिड कर रही है सोर को तब यह सक्षी हो रहा है कि समुद्र के अंदर स्वेस्ट्रोपिक मैं ब्लैंट जिसका नाम है datuce scientific summum और और वो प्रोटीन में करने हैं उनके कर रहे हैं और वह यो यूरो टिस्टर्ब हो जा रहे हैं और वह प्रोटीन उना antr हो हमके की नियुद्वल्न करएं यहमारे नों मारसनिे होता है उन्युद्व होता है तो आपको ध्यार दलैकना है कि वाले हमाने में होता है और यह होता कि जान बचाने के लिएक रिपरी में अभी मैं मसरूम अदर उक चूरी कहीं अंदर ऑच्विण धाला की लाइट उसके में कुछ chemical reaction हो रहा था इसलिए वो लाइट इमिट कर देती ग्रीन किलर की तो चलिए आगे बढ़ते हैं हमारा आज का second question related है इविन से आपको बताने है यह term किसे से इसका सही आंसर है इविन हमारा एक online platform है वैक्सीन से रिलेटेड थोड़ा इसके बारे में डिटल से देखते हैं इविन का फुल फॉर्म क्या है इलेक्ट्रोनिक वैक्सीन इंटेलिजेंस नेट्वर्क नाम को देखके आपको समझ में आ रहा होगा यह है क्या ची तो अभी हम आको इवैक्सीन प्रोग्राम है उसको लेगर प्रेड़नेस को चैक किया गया तो ऑना इविन के बारे में देखतें है अब इवीन में होता क्या है जितने भी हमारे वैक्सीकृ क्षु है उनको दिस्टाइचर कर जाता है डिशीक करने से फाइने 바ard क्या होगा जहां पर हम् और इसमें अच्छी बात क्या है कि हम लोग कोल्ड स्टोरेज के जहां पर हम लोग वैक्सिन रखते हैं उसका टेंपरेचर भी मोनिटर कर सकते हैं बैटे-बैटे कहीं से भी तो इसका हम लोग अलड़ी इस्तमाल कर रहे हैं हमारे इम्मनाजिशन प्रोग्राम के अंदर इसक से पहुचाया जाए तो इसी बात को लेकर के डिस्कुर्शन हुआ था तो आपको ध्यान में क्या रखना है इविन क्या है इविन हमारा एक एलेक्ट्रोनिक वैक्सीन इंट्रिजिशन नेट वर्थ हैं तो इसलिए आगे बढ़ते हैं अभी एक हाली में सेनिटेशन और ग कर दया आए संसरे और ने खेंठ यह Exclusions और जोक सब्सक्राइब क्या में सब्सक्राइब करने सबदे रहे हैं अबसक्त इस अंगे हैं फार्व half ऑट यह ऑननिक DAVID नहीं है इकान वाज्श से सब्सक्राइब की सुबधा भी नहीं है तो इसी एकारण से हमारे जो टोटल वॉर्ड में करीब करी 222 बिलियन डॉलर का लॉस होता है तो आपको ध्यान क्या रखना है सैंटेशन एंड हैजिन फॉंड जो है यह किसके दोरा चालू किया गया यह हमारे चालू किया गया उनाटिड निशन के है हमारा प्रो एक्टिव गवर्वर्नेंस एंड टैमली इंप्लेमेंटेशन यह एक तरह से हमारे मल्टी मोडल प्लेटफॉर्म है जिसमें की सेंटर स्टेट सब लोग मिल करके डिसकुसन करते हैं तो थो देखते इसके बारे में अभी हमारे प्रधानमंद्र जी ने का जिसके इतहत हमारे स्टेट के सारे सीफ सेकेटरी और और एक जिगा आ करके डिसकेस करते हैं हमारे rightencer करते हैं कि हमारे इसलिए हमारा एक cooperative federalism का बढ़िया उधारन है यह आप answer writing में भी इस्तमाल कर सकते हैं इसको आपको ध्यान रखना है विए प्रगती क्या है यह हमारे एक प्लेटफॉर्म है इसमें की center state सभी लोग मिल करके cooperative federalism का इस्तमाल करते हुए program को हम लोग जितने भी initiatives को monitor करते हैं अभी 2019 के लिए Oxford Disney ने कौन सा वर्ड को select किया है वर्ड ये इसका सही आंसर है climate emergency को select किया गया है इस तरह से calling डिस्टेश्ट किया था वो select किया था उन्होंने select किया क्या था lockdown को select किया था अभी वारा कोवेक्स alliance काफी news में बना हुआ है तो आपको बताना है यह कौन से signal organization के दौरा जौग चालू किया गया है तो तो ही आंसर है इसका वर्ल है जौन का चौप अब यह सब देखते हैं अभी क्या है कि जो को ना की वैक्सिन बनाई जा रही है तो हमारी जो कई सारे जो डेलियुम मिल करके इसमें क्या है कि हमारे गरीब कंट्री भी बड़े और अमीर कंट्री भी सब लोग मिल करके प्लेटफॉर्म पर आएंगे और हम लोग जो कुरोना की वैक्सिन बना रहे हैं उसके डिलपमेंट में प्रोडक्शन में और एक्क्यूडबल एक्सेस में आपको ध्यान रखना है यहां पर एक्स इंड़रे आपको बताना है कि ऐस्ट्रियंट डिफरंस फोर्सेज के द्वारा कहां पर यह वार्पम्स हुआ था जो सही है अंसर इसका अफजनित्टान ब्रेटं वार्पम्स रिपोर्टैज है हमारी ऑफ और और यूज्जान रखना है इस बात का कि यह यूजए से नहीं है तो हमारे एक्जाम से बस इतना ही काम का है यह हमारे जो कई सारे वार क्राम किया गया है ऑस्ट्रेलियन डिफंस फोर्स द्वारा अफगानिस्तान के अंदर 2005-2016 के लिए तो उसी पर यह रिपोर्ट आई है अभी आपको बताना है कि हमारे नॉर्दन इंडियन ओसन रिजन के अंदर जो ट्रॉपिकल साइक्लों का जो नेमिंग होता है उसके अंदर कौन को से कंडि उसकी मेंबर्स हैं आपको बताना है क्या ओमान बंगलादेश युवई माल्दीश इसके मेंबर्स हैं उसका सई आपको ध्यान रखना है कि इसके अंदर 13 कंट्रीज हैं जो नाम डिसाइड करती हैं हमेरे साइक्लों की अभी क्या है कि 5 कंट्रीज हमारी 2018 में इसके अंदर सामिल हुई थी उनका नाम था इरान, कतर, सौधी अरेबिया, UAE और यमन तो टोटल मिला करके 13 कंट्रीज हो गई साइक्लों था निवार जो की हिट किया है हमारे इंडिया नोशन रिजिम में ठीक हैं तो हमारे फॉर्स साइक्लों था वो था गती, गती कहां पर हिट किया था सुमालिया में, इस्टर इंडिया में, साइक्लों निसर कहां हिट किया था महाराज में, अब निसर का नाम किस जी किसके दर्वार नाम धिया गया है इरान के दवारा आपको اس country जो है सभी के location फके याद रखना है घ्योट ले दो चली आगे बढ़ते हैं नासा का Curiosity Rover हमारे किस सलेस्टियल बॉड़ी पे भीजा गया है यह न्यूज में क्यों है यह भी बताते हैं आगे तो सही आंशर इसका मार्स पे नासा का Curiosity Rover हमें मार्स पे भेजा गया है तो अभी यह नियूज में फिर से क्यों आया नियूज में इसलिए आया क्योंकि इसने एक जैन्ट जैन्ट जो है फ्लैस्ट फ्लेट को की खोज किये है हमारी कहांपे खोज करी है गेल क्रेटर है हमारा मार्स के एक कुछ करी है नासा के करिए हमारा मार्स पे खोज करिये हमारा आज का लास कोषण है National Organ Donation Day कब मना जाता है 26 नौंबर 27 नौंबर 28 नौंबर या 29 नौंबर उसका सही आंसर है 27 नौंबर को मना जाता है इस साल हम लोग ने 11 11 इंडर्ण Organ Donation Day किया था अब जो हमारा एक एजनसी है जिसका के नाम है नैसनल औरगन एंड टीशू ट्रांस्प्लेंट और ऑगना जीमें हे चोन kilogram और ऋघंड औरगना करता है जो अनेOM काफ़ी कम है वह करीब 0.65 बोनेट कर सकते हैं तो दोस्तों हमारा कैसे सना समापत होता है आढ़सा करते हैं आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो चलिए कल मिलते हैं धन्यबाद तो इसलिए इस वीडियो को आप अंतक देखिए स्वागत आपका एक्जाम मंतर में अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब कर लें हमारा आज का फर्स कोशन काफी इंट्रेस्टिंग है ब्लू टैट नाम से फिनोमेना हो रहा है हमारे किसी सीटी के अंदर आपको बताने है किस सीटी में हो रहा है इसका सही आंसर है ब्लू टैट जो है हमारा मुंबई के अंदर देखा जा रहा है अगर आप मुंबई के रहने वाले हैं तो आधी जा करके यह आप देख करके आईए हो क्या रहा है कि जब हमारी जो waves hit कर रही है सोर को तब वो blue color की चमक रही है तब ऐसा क्यों हो रहा है ऐसा इसलिए हो रहा है कि समुद्र के अंदर यह माइक्री स्कृपिक मैरी प्लांट इसका अनाम है phytoplankton उसकी अंदर राया है और आःऊANG प्रोटीन प्रोटीन के अंदर केमिकल रेक्शों हो रहा और वो ला कि आमat रही है यह हमारे host के होता है फंगी में होता है तो आपको ध्यान रखना है कि ऐमारी एनिमज में होता है और यह तर इवन है अपने आपको जान बचाने के लिए एक रिस्पॉंस है अब यह जो हमारा जो अल्यूमिनिसंस प्रॉपर्टी है यह गहरे समुद्र में ज्यादा होती है वनिस्पत उपरी समुद्र में अभी हाली में हमने एक और मस्रूम का वराटी देखा था मिगाले के अंदर जो की ग से सब्सक्राइब झालें वाट से से रिलेटेटेट थोड़ा इसके अफूल कि एवन का फूल फूल किया है एलेक्ट्रोनिक वैक्शीन इंटिलेजेंस नेटवर्ट नाम की देख के आप समझ में रहा होंगा यह है क्या चीज़ तो आभी हमारी प्रदान मंत्री जी ने हाल वहां फोरा में लेकर करने से पस्ताल है ज होग जहां पर नहीं की कम होगी वहां पर कर सकते के दिगते हैं लोग और यहां लग उसे प्रषी में दल KIM रखते उसका ट記得 कर सकते हैं बैटे-बैटे कहीं से तो इसका हम लोग ऑलड़ी इस्तमाल कर रहे हैं हमारे इम्मुनाज़ेशन प्रोग्राम के अंदर इसका अलड़ी इस्तमाल हो रहा है अभी क्या हमारे प्रधानमंत्री जी ने क्या बताया कि हम लोग इविन का यूवनडीपे के साथ मिल करके हम लोग यह डिसकस कर रहे हैं कि हमरे जो वैक्सीन जो बन जाएगा वो प्रैमरी बेनिफिसरी को सबसे पहले कैसे पहुचाया जाए तो इसी बात को लेकर करके डिसकसन हुआ था तो आपको ध्यानमे क्या रखना है इविन क्या है इविन हमार एक एलेक्ट्रोनिक वैक्सीन इंट्रिजेंस नेटवर्ग है तो इसलिए आगे बढ़ते हैं अभी एक हाली में सैनिटेशन एंड हाइजीन फंड बनाया गया है आपको बताना है कौन सी और नेसिन के दौरह यह बनाया गया है अभी आपको जानके काफी हरानी होगी कि हमा हमारे जो एक में से तीन बच्चे जो बच्चे हैं उनको बेसिक सैनिटेशन और हैजीन की सुबधा भी नहीं है अपना हेल्थ केर तो और भी खराब है एक में से पांच जो लोग है उनको कोई सैनिटेशन की सुबधा भी नहीं है तो इसी एकारण से हमारे जो टोटल वर् अभी आपने निउस्पेपर पढ़ा होगा तो उसमें प्रगति टर्म्स काफी देखा होगा आपको बताने यह प्रगति है क्या चीज उसका सही आंसार है यह नन अफ दैबाव प्रगति का फुल फॉर्म है हमारा प्रो एक्टिव गवर्वर्नेंस एंड टैमली इंप्लेमेंटेशन यह एक तरह से हमारे मल्टी मोडल प्लेटफॉर्म है जिसमें की सेंटर स्टेट सब लोग मिल करके डिसक्रशन करते हैं तो थोड़ देखते इसके बारे में अभी हमारे प्रधानमं है जिसके तह्त हमारे स्टेट के सारफ सिञेटरी और यूट्यां गवर्मेंट के सबस्कार में उसका करते हैं तो इसमें हमारे इसलिए हमारा का बड़ी आउधारान Egver 쓸 यह इसको अन्धरिगन दोब्हें कर सकते हैं इसको आपको ध्यान रखना है विए प्रगती क्या है यह हमारे एक प्लेटफॉर्म है इसमें की सेंटर स्टेट सभी लोग मिल करके कॉपर्टिफ एडिरूम का इस्तमाल करते हुए प्रोग्राम को हम लोग जितने भी इनिसेटिव को मोईटर करते हैं अभी 2019 के लिए औक्सफोर डिस निजरी ने कौन सा वर्ट को स्टेट किया है यह उत्य आपको बताना है किस कौनसी ओर्ट ने चौन के दौर चालू किया गया है तो चले अंशर एक का वर्ड health organization के दौरा यह चालू किया गया है वर्ड health organization साथ में cpI और गेवी जो है वैक्सिन एलाइन्स यह त्यनों मिल करके को इस कोफ़ेक्स एलाइन को चालू किया गया कोवक्स अलाइन है क्या यह देखते हैं अभी क्या है कि जो하고 चैसिंग बनाई जा रही है तो हमारी कई सरे का कट्री मुब जाएगा तो इसलिए क्या किया गया एक रेझ बनाया घ्वल को सब्सक्राइब मिल करके का अथा इसमें क्या है कि हमारे यह द एक ज़ो झोर्णा की डफ्न रहे हैं उसके डवल्प्मेंड में पिउडेग्स में आपको ध्यान रखना है यहां पे X2 Free होना सबीको तो को नदो ग्रोंड की टी उसकी लेने के लिए यह अलाइंस बना गया है तो आपको ध्याम रखना है क्यों बनाए गया है अभी अबुच्ट आई आपको बताना है कि ऑस्ट्रियंड डिफरेंज इस ना कि तो हमारे ग्जाम से बस इतना ही काम का है यह हमारे जो कई तो उसी पर यह रिपोर्ट आई है अभी आपको बताना है कि हमारे नौर्धन इंडियन ओसन रीजन के अंदर जो ट्रॉपिकल साइक्लों का जो नेमिंग होता है उसके अंदर कौन को से कंडि उसकी मेंबर्स हैं आपको बताना है क्या ओमान बंगलादेश युवई-माल्दी इसके मेंबर्स हैं तो उसका सई आचर है हाँ यह चारो उसके मेंबर्स हैं थोड़ा देखते हैं डेटेल से इसके बारे में अभी हाली में हमारे साइक्लों निवार भी आये थी इसी कारण से यह निउज में है आपको ध्यान रखना है कि इसके अंदर 13 कंट्रीज हैं जो नाम डिसाइड करती हैं हमेरे साइक्लों की अभी क्या है कि पांच कंट्रीज हमारी 2018 में इसके अंदर सामिल हुई थी उनका नाम था इरान, कतर, सौधी अरेबिया, UAE और यमन तो टोटल मिला करके 13 कंट्रीज ह हो गई थी और वो वो सभी असे लोग नाम देती हैं उसी के हिसाब से साइकलों का नाम होता है को हमारा जो भी यह जो इस साल का चौथ अक्निवार जो हिट कि हमारे इंडिये नुसनलली इसमें तुमारे फ़ॉर्स सातलों था वो था गती गती कहां पर हिट क्या था सुमालिया में I'm from कहां पर हिट क्या था इस्टर इंडिया में सैक्लो निसर कहां हिट क्या था महाराज में अब निसर का नाम किसे लिए था वो दिया था बंगलादेश ने गती दिया गया था नाम इंडिया के दौरा और निवार किसके दौरा नाम का curiosity rover हमारे किस सलिस्टियल बॉडi पे भीजा गया है को सही में नासा का है नास्यम क्रेशिटी रोवर हमें मार्स पे भीज़ा गया है तो अभी यह फिर से इसलिए आया क्यों कि इसным equiv को कई है त्मक्पे चीरेटर को कि को भूज की और है हमारे मार Singapore के पास तो वहां पे इसने खोज करी है, तो पिसे आपको ध्यानक ना है, नासा के Curiosity rover कहां पे भेजा गया था, ये हमारा भेजा गया था मार्स पे, और इसने कहां पे खोज करी है, तो गेल क्रेटर है मार्स पे, वहां पे खोज करी है, हमारा आज का लास्ट कोच्छन है, National Organ Donation Day कब मन जाता है 26 नौंबर 27 नौंबर 28 नौंबर 29 नौंबर उसका सब्सक्राइब 27 नौंबर को मना जाता है इस साल हम लोग ने 11 लेवेंथ इंडन और डोनेशन देशलिबरेट किया था अब जो हमारा एक एजनसी है जिसका के नाम है नाशनल और और टिशू ट्रांस्प्लेंट और जीशन यह हमारा जो एक्ट है हुमन और ऑर्गंस एप 2011 इसके तहट जो हमारे और डोनेशन को प्रमोट करना इसी और चैनी का काम है तो आपको ध्यान में रखना है कि कौन सी और अशन्य ने तो हमारा और से ने नेन और टिशू ट्रांस्प्लेंट और नाजिशन तुम्हारा फर्स ट्रीट को नहीं इसमें तुम्हारा तमिलनाडू है जो कि लगा था चटी वायर उसको यह ओर्ड मिला है और इंड्या के अंदर डोनेशन काफी कम है वह करीब 0.65 डोनेशन पर मिलियन है इंडिया में जो की काफी कम है और हम लोग क्या कैची तो दोस्तों इसका साथ हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो चले कल मिलते हैं धन्यवाद आज है तीस नौवमबर के इंपोर्टेंट को सब्सक्राइब अगर आपने हमारे चनल अब अपका एक्षाम मंदम्र में और चली हम लोग सुरू करते हैं हमारा आच को सिन काफी इंफर्मेर्टी भी है अब को पताना है देव दीपावली कब कहाता है आप दी पावली को दिपावली से बिलकुल कंफुज मत करना दोनों अलग-अलग चीज़ है इसका सभी के लिए तो बेज़ी पागली को हम भगवानों की दिवाले भी बोलते हैं कार्तिक पूर्णिमा के दिन celebrate कियाता है बनारस के अन्दर और यह हो इसका दिन परता है फूल मून का दिन पुरा रवीदास घाट से लेकर के राज घाट तक बिल्कुल दिया से दम पुरा आप सजा देते हैं इसलिए आप अगर आप वहां के रहने वाल है तो इसको बिल्कुल जा करके देखिए और हमारा आपका दूसरा कोशन है आपको बताना है कि रेडियो पुल्सर को पहली बार किस ने डिसकोवर किया था तो यह अभी न्यूज में क्यों था न्यूज में इसलिए है क्योंकि रॉयल सोसाइटी ने इनके नाम का एक पोर्ट्रेट डिस्प्ले किया है इसलिए यह न् थेखते हैं के बार में यह जो है यह हमारी Northern Ireland की रहने वाले एक एस्ट्रोफिसिस्ट है इन्होंने ही हमारे रेडियो पुल्सर को डिसकोवर किया था 1967 के पार अब क्या हुआ है कि इसको बोला गया कि one of the most significant scientific achievement था हमारा 28th century में पर इनको Nobel Prize नहीं दिया गया 1974 में जो दिया गया हमारे पुल्सर के लिए तो यह काफी दुखत गटना है इसी के बाद यह Controversy चल रहा है तो ठीक है आपको ध्यान रखना है कि देन सुजन जॉलियन बैल बर्णन ने हमारा रेडियो पुल्सर को फर्स डिसकोवर कि रहते हैं अब यह बताना है कि आर्टी PCR को को इन्वेंट किस ने किया था तो इसका सही आंसर है कैरी मुईलिस ने इसको इन्वेंट किया था इसी आर्टेस्ट को अब यह इनको Nobel Prize में मिला था इसी के लिए 1993 में बाकि जो नाम दे रखें हैं उपर हर्वी माइकल चार्ज य को अब कि यह सatur थे वर्टेस्ट में आप जिसकर्वरी फ्यक्तिव और इसको ट्रिक है वहाधे है वर्ट राइस हर्वेस्ट रफ्या रवे औरस हो गया माइकल हो ग्लिएber न हो गया उसको आप यहां से न हो गया इसको आप ऐसे लिंक करके याद कर सकते अब हम देखेंगे अमारा आटी पीसेया टेस्ट दुबारा नियूज में क्यों आया अभी नियूज में इसलिए आया कि एक और लैब है जिसका नाम है सेंटर फॉर्म सेलुलर एंड मायलो को बाइलोजी इसको जो है परिमिसल मिल गया है करक्याब कर सकती है इसलिए दुबारा नियूज में आया है तो नहीं प्रप्रड़ देखते हैं रर्सकें भारे में टक्राइब कर दो अबार 62 लें गीति उस्कीन से Pacific नहीं होगा इस से इन traksy द्टर कम रह+. और दूसरी बात इक है कि आर्नने को आइसी он नहीं करना है जिसके कारण हमारा काफी टाइम भी बचेगा और पैसा भी बचेगा अब इसी के तहट हमारा टेस्ट तुरंथ एक दिन में भी आ जाएगा राम से 6 गंटे में आ जाएगा तो हमारा जो मेजर बॉटल लेक था वह दूर हो गया है तो चलिए आगे बढ़ते हैं पोटाटियों के लिए भी नहीं मैंगो के लिए नहीं हनी के लिए आपको बिल्कुल ध्यान रगना है यह हमारा स्वेट्रेवलुशन हनी से रिलिटेड है तो अभी न्यूज में क्यों था अभी क्या हुआ है कि हमारे मिनिस्टर और अगरिकल्टर और फार्मर्स वेलफेर बढ़िज्बेर फारमर्स अप्रनेशन को शरिष सब्सक्तर और इसलिए के लुए यह नो-गरिगे भी क्योंकि यहां पे करीब 30 परशन प्रोडूसर प्रोडूसर को ने हनी का वह है चाइना चाइना ही है इस फिल्ड में भी लीडर और इंडिया के अंदर को ने पंजाब तो चलिए आगे बढ़ते हैं अब आपको बताता है स्ट्रिप्ट बबल नेस्ट फ्रॉग यह जो हमारा नया फ्रॉग मिला है यह कहां पर रखाउन फ्रॉग प्रॉग बताना है इन फॉर्मेशन मैनेजमेंट काहां पर बेज़ड है उसका है यह मारा बेज़ड है गुरु ग्राम जिसको कुई घुड़गों के नाम से हम लोग जानते हैं अभी हुआ क्या है कि हमारे जोट्वन फीट्विश हभीं गैराइक्स की तो समय डिफेंस मेंस्टर ने बोला था कि हमारे इंडियन नेवी, कोश्टगार और मैरिन प्लिस ने 3-tier security structure बनाया है coastal areas के secure करने के लिए इसके लिए ही information management and analysis center का काफी महत्पून योगदान है यह initiative किसके दौरा है यह हमारा initiative है इंडियन नेवी कोश्टगार और भारत electronics के अंतरगर तीनों के तहद है आगे बढ़ते हैं कि यह जो center है हमारा बनाया गया है एक हमारा पहले बनाया गया नेशनल कमांड कंट्रोल communication and intelligence system बनाया गया जिसके तहद हमारे करी 51 स्टेशन वीस हमारे नेवी के और 31 हमारे हो गया कोश्टगार के तो यह लोग क्या किये एक पुरा system बना लिया अब जो भी information जो वहां से ट्रैक करने के लिए बनाया गया था इससे हमारा जो कोस्टल इरियास था वो काफी सिक्यूर हो गया तो अभी क्या हुआ था कि 26 ग्यारा के बाद जितने भी हमारे सीव फिसिंग वेसल्स थे 20 मिटर से लंबे सभी को बोला गया कि आप जो है ऑटोमेटिक और अडिटिफिक जो अभी हमारा एक वर्ड अभी है यह कहीं पर लिखा हुआ हमें मिला है यह बताने इसका मतलब क्या होता है कि यह हमें एक ब्रामनी इंस्क्रिप्सम मिला है भी हाल फिलाल में जिसमें कि प्राकित लैंगोज में लिखा हुआ है और यह 3rd century BC का है इसके लिए यह इंपोर् इसलिए इसका importance बढ़ जाता है एक्जाम के लिए तो आगे बढ़ते हैं अब आपको बताना है कि कौन से मिनिस्ट्री ने लॉंच किया है इंडिया Climate Change Knowledge Portal तो इसका सही आंसर है यह लॉंच किया गया है हमारे Union Ministry of Environment, Forest and Climate Change के द्वारा तीक है अब यह पोर्टल क्यों बनाया य जहां पर आप sector wise mitigation and adaptation measures देख सकते हैं इंडिया के अंदर तो चले थोड़ा देखते हैं इसके बार में यह जो पोर्टल बनाया गया एक तरह से हमें knowledge को disseminate करना है कि citizens के अंदर कि government के दौरा क्या-क्या steps लीगे गया है national और international पर climate chain को को देखते हैं तो इसलिए आपको ध्यान में रखना है यह पोर्टल का नाम क्या है इंडिया climate chain knowledge portal तो इससे इसके अंतहर आठ जो categories है उसमें आप देख सकते हैं information को disseminate किया जाएगा आप चाहे हैं तो इस website को खोल करके भी अराम से देख सकते हैं इसमें हर एक ministry के दौरा कोई भी जो update आएगा यहां पर आप आप दा करके देख सकते हैं अब एटीना स्वैंड चार्टर यह किसी से related है तो इसका सही answer है यह हमारा related है enhancing gender equity in science technology and engineering mathematics and medicine in the UK तो यह में इंडिया में क्यों नि एक प्रोग्राम ला रही है जिसको कॉपी करते हुए इंडिया में लेके आ रही है ताकि वूमेंस का participation बढ़ाया जा सके science technology इंजिरिंग और mathematics medicine में तो हम लोग इसलिए इसलिए अभी news में है अभी क्या है कि इसके अंदर आप देखेंगे तो इसका जो स्कीम का नाम क्या होगा इंडिया में इंडिया में नाम होगा गती जिसको हम लोग बोलेंगे gender advancement to transforming institutions इसलिए आपको ध्यान रखना है कि एथिना स्वान चार्टर जो है इंडिया में एडाप्ट होकर के गती नाम से आएगा इसमें हमारा focus area क्या होगा वुमेंस के हम लोग participation बढ़ाना है हमारे जितने भी science technology के इंदर बढ़ाना है तो इसके तहट department science technology करेगी क्या हमारे जितने भी institutions हैं उसके तहट एक grading system लाएगी grading में क्या करेगी जो भ आज का last question है international day of solidarity with Palestinian people कब observe किया जाता है 29 नौंबर को ही तो इस दिन क्यों observe करते हैं इस दिन हमारा 29 नौंबर को इसलिए observe करते हैं क्योंकि 1947 के तहट UN assembly का resolution passed हुआ था partition of Palestine के लिए इसलिए उस दिन observe करते हैं आपको इस बात का ध्यानक ना है कि यह हमारा 29 नौंबर को होता है international day of solidarity with the Palestinian people और आप देखेंगे Palestine जो है दो पार्ट में divided है एक है Gaza Strip में और एक है West Bank में तो आपको इसके map location भी ध्यान रखना है कि neighboring countries कौन-कौन सी है उनकी capital कौन-कौन सी है तो दोस्तों इसी के साथ हमारा question answer session आज समापत होता है आसा करते हैं आपको हमारा वीडियो subscribe कुरना बिलकुल ना वोले तो चले फिर कल मिलते हैं धन्यवाद